हेलो बच्चों, बहुत बहुत नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में, सभी लोगों का वेलकम है। आज हम कार्बोक्सिलिक एसिड कंप्लीट करेंगे। बहुत सारी रिएक्शन आपकी बेटा रिपीट होंगी और कुछ आपको नई रिएक्शन यहाँ देखने को मिलेंगी। बहुत ध्यान से देखना, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जो नई आएँगी, बाकी पुरानी वाली तो आप जानते ही हो, ठीक है। चलो शुरू करते हैं, कहानी शुरू होती है यहाँ से। पता है आपको ये रिएक्शन फ्रॉम ऑक्सीडेशन ऑफ क्या, वन डिग्री अल्कोहल। याद करो जरा, वन डिग्री अल्कोहल का जब ऑक्सीडेशन होता था तो R C H two O H. देखो कभी भी ऑक्सीडेशन आप कराया करो तो ऑक्सीडेशन ऐसे कराते हैं, ध्यान से देखना जरा। ये जो R C H two O H मैंने लिखा, क्या मैं उसको ऐसे लिख सकता हूं? देखना तो बेटा ये है तुम्हारा one degree alcohol. One degree alcohol का जब ऑक्सीडेशन होता है तो ऑक्सीडेशन हम ऐसे दिखाते हैं, किससे? ओ से दिखाते हैं। ऑक्सीडेशन बेटा हम किससे दिखाते हैं? ओ से दिखाते हैं। किससे? ओ से। ध्यान से देखना जरा, तो ऑक्सीडेशन हम दिखा रहे हैं ओ से। तो ऑक्सीडेशन ओ से दिखा रहे हैं तो क्या करना है आपको, जिस कार्बन पर OH लगा है उसी कार्बन के हाइड्रोजन को OH बना दो, मतलब CH बॉन्ड के बीच में इंसर्ट कर दो। क्या इंसर्ट कर दो? ऑक्सीजन इंसर्ट कर दो, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, तो मैंने ये इंसर्ट किया तो ऐसा दिखेगा, CH क्या बन गया? COH बन गया, है ना। अब तुम क्या करोगे, वाटर निकालोगे। कैसे? यहां से OH ले लो, यहां से H ले लो। जेम डायोल अनस्टेबल होते हैं ना, मैंने आपको बताया था कुछ ही स्टेबल होते हैं, ठीक है, वो आपको पता है। तो बेटा वन डिग्री अल्कोहल से एल्डिहाइड बन जाता है, ठीक है। अब इसको मैं थोड़ा सा साइड में कर लेता हूं इधर, ठीक है, ध्यान से देखना। अब मैं क्या करने वाला हूं, फिर से ऑक्सीडेशन कराऊंगा। क्यों? जिस कार्बन पर ऑक्सीजन लगा है उस पर एक CH है, मतलब CH बॉन्ड के बीच में O लगा दो तो कैसा दिखेगा? COOH, इस तरीके से आपको दिखेगा। तो क्या बन गया बेटा, वन डिग्री अल्कोहल से पहले एल्डिहाइड बनता है, लेकिन रिएक्शन यहां रोकनी नहीं है, आपको कहां तक ले जाना है, एसिड तक ले जाना है, ठीक है। कहां तक ले जाना है आपको, एसिड तक ले जाना है। तो ध्यान से देखना जरा, इसके लिए तुम्हें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की जरूरत पड़ेगी। अब अगर आपको एल्डिहाइड तक ही रिएक्शन रोकनी थी तो माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसे PCC, PDC, Collins, Jones reagent, ठीक है, कौन सा वाला जोन्स रिएजेंट, सीआरओ थ्री वाला जोन्स रिएजेंट, कौन सा वाला, एसीटोन के साथ जो लेते हैं अपन। और क्या ले सकते हो आप, कॉपर तीन सौ, तो वो तो एल्डिहाइड तक ले जाएँगे। लेकिन बेटा तुम्हें अगर एसिड तक जाना है, कहां तक, और ऑक्सीडाइज कराना है, तो जब एसिड तक जाओगे तो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तुम्हें चाहिए। और स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या-क्या होते हैं मैंने आपको बता रखे हैं, एक बार रिवाइज करा रहा हूं आपको दोबारा से, आपको पहले से पता है ना। स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स क्या होते थे ये, मैं आपको एक बार फिर लिख देता हूं और कुछ नए आएंगे वो ऐड कर देता हूं। जैसे पहला KMnO4 in acidic medium या हॉट KMnO4 लिख देते हो आप, ठीक है, ये ले लो, या फिर KMnO4 heating लिख दो या हॉट KMnO4 लिख दो। दूसरा क्या लिख सकते हो, K2Cr2O7 acidic medium या फिर हॉट K2Cr2O7 या K2Cr2O7 heating लिख दो, है ना। तीसरा देखो जरा, कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 के साथ हीट करा दो, कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 के साथ क्या करा दो, हीट करा दो, तब भी ये काम करता है, एसिड तक ले जाता है। और एक आपके लिए नया आया है CrO3 plus H2SO4, और इस रिएजेंट का नाम NCERT वाले बोलते हैं जोन्स रिएजेंट, ठीक है, इसका नाम क्या बोलते हैं ये लोग, जोन्स रिएजेंट, ठीक है। तो ध्यान रखना, जोन्स रिएजेंट हम दो अलग-अलग मानते हैं। हम क्या मानते थे अभी तक Jones reagent, CrO3 plus acetone, उसको भी आप जोन्स रिएजेंट बोल सकते हो। बस ये ध्यान रखना, एसीटोन अगर आया तो क्या आ जाएगा, वो एल्डिहाइड पे रुक जाएगा क्योंकि वो माइल्ड होता है। अगर H2SO4 आया तो तुम्हें एसिड तक ले जाना। ध्यान से सुन लो जो बात मैं बोल रहा हूं, अगर CrO3 plus acetone वाला जोन्स रिएजेंट है तो बेटा 1 डिग्री अल्कोहल से कहां तक ले जाओगे, एल्डिहाइड तक ले जाओगे। लेकिन अगर CrO3 के साथ H2SO4 वाला है तो तुम्हें एसिड तक ले जाना है क्योंकि ये स्ट्रांग होता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये होते हैं आपके स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। ये दो आपको पता थे, ये दो मैंने आपके सामने नए और ऐड कर दिए है ना, तो आप ये भी ले सकते हो, ठीक। चलें आगे, नोट करते जाना पॉज करके। चलो अगला है पॉपऑफ्स रूल, पढ़ चुके हैं अपन ये, एक एग्जांपल से आपको याद दिला देता हूं। पॉपऑफ्स रूल में स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, क्या strong oxidising agent Popov's rule में होते हैं। और क्या करते थे बताओ जरा, पॉपऑफ्स रूल में क्या करते थे, जहां पर, जहां पर कार्बन कम होते थे उस तरफ सी डबल बॉन्ड वाला पार्ट जाता था। और मैंने एक तरीका और बताया था, इसका टॉटोमर बना लो, ठीक है, स्टेबल अल्कीन के साथ। तो स्टेबल अल्कीन के साथ टॉटोमर इसका कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा। और इसका करा दो बेटा ऑक्सीडेटिव ओजोनोलाइसिस। तो बॉन्ड ब्रेक करना है, इसको ओ दे दो, इसको ओ दे दो। अब जिस कार्बन पर ओ जुड़ा है, क्या उसके पास एच है? नहीं है, इधर वाले पे नहीं है। इसके पास एच है? नहीं है, ये तो मिथाइल लगा हुआ है, मतलब रिएक्शन यहीं रुक जाएगी। तो कैसा दिखेगा आपको, कैसा दिखेगा आपको, ऐसा दिखेगा। देखो इधर से क्या आ जाएगा, COH, CH2, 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 कितने, चार। तो ये है बेटा COH, CH2, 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 कितने हैं, चार CH2, CH2 लगे हैं। और COCH3 मतलब C double bond O C S three, ऐसा दिखेगा। समझ गए बात को? तो ये पॉपअप्स रूल बता रखा मैंने, डिटेल में करवा भी रखा आपको। अगला है साइड चेन ऑक्सीडेशन। ये रिएक्शन आपको नई लग रही है लेकिन नई नहीं है, आप पहले से ही जानते हो, ठीक है। बस आपको ये ध्यान रखना है, साइड चेन ऑक्सीडेशन में यहां पर जो साइड चेन ऑक्सीडेशन कराएंगे अल्काइलेटेड बेंजीन का कराएंगे। कैसे, ध्यान से देखना जरा, ठीक है। साइड चेन ऑक्सीडेशन में क्या होता है, मेरे पास बेंजीन रिंग है, यहां पर आर ग्रुप लगा दिया, ध्यान से समझना, बेंजीन रिंग है और क्या लगा दिया बेटा, आर लगा दिया। क्या लगा दिया, आर लगा दिया। अगर आर के पास एक भी अल्फा एच है तो ऑक्सीडेशन हो जाएगा। ध्यान से सुनना, if at least one H is present, at least one H is present, मतलब इसके लिए बोलूं मैं, किसके लिए, ध्यान से सुनना, अगर मैं इसके लिए बोलूं, ठीक, तो इस वाले का at least one alpha H होना चाहिए। मतलब आर के पास जो एच की बात मैं कर रहा हूं वो किसकी बात कर रहा हूं, अल्फा एच होना चाहिए। ये जो है ना, ये वन एच का मतलब अल्फा एच, किसके रिस्पेक्ट में, इस बेंजीन का अल्फा एच होना चाहिए। ये जो वन एच लिखा, बेंजीन का अल्फा एच होना चाहिए। तो पूरी की पूरी अल्काइल वाली जो, अ, चेन है वो पूरी ऑक्सीडाइज हो जाती है सीओएच में, है ना। तो देखो जरा, इसका अगर मैं, इसका अगर मैं ऑक्सीडेशन कराता हूं और मैंने ये मान लिया कि आर के पास एटलीस्ट वन एच है, मतलब इस बेंजीन का एटलीस्ट वन अल्फा H है, तो ये पूरा का पूरा आर ऑक्सीडाइज हो जाता है किसमें, सीओओएच में, ठीक है। डायरेक्ट ध्यान रखना इसको। लेकिन हम इसको ऐसे नहीं दिखाते, हम इसको ऐसे दिखाते हैं कि पहले ये बेसिक मीडियम में रिएक्शन करता है और सीओओके बनाता है। KMnO4 यहां पर रिएजेंट दिया जाएगा इन प्रेजेंस ऑफ KOH, ये हीटिंग करा रहे हो आप इसके प्रेजेंस में, है ना। तो ये बेसिक मीडियम है तो यहां सॉल्ट बनाओगे आप, है ना। और इसके बाद इसको एसिडिफाई कर दो। एसिडिफाई करने का मतलब है H3O positive के साथ इसको ले आए तो सॉल्ट से एसिड बन जाता है। मतलब आर में कितनी भी बड़ी चेन हो, सारी की सारी बेंजोइक एसिड बना देती है, ठीक है। लेकिन अगर दो आर प्रेजेंट हो तो क्या होगा, चलो पहले एक आर वाले कर लेते हैं, फिर दो आर लगा देंगे। जैसे मान लो ये लिखा है, बताओ जरा, KMnO4, KOH, heating करानी है, then H3O positive. तो फाइनल बता दो क्या है, कैसे चेक करोगे, इस रिंग का, किसका, इस रिंग का अल्फा एच है क्या, मिल गया। देखो जरा, इसी कार्बन के एच को बोलूंगा मैं, इसके पास तीन अल्फा एच है भाई, इस कार्बन के जो एच है वही तो अल्फा एच होंगे इस बेंजीन रिंग के, बस फिर क्या है देखो। तो तुम्हें क्या करना है, फाइनल पूरा का पूरा ऑक्सीडेशन करा देना है किसमें, सीओओएच में, इस तरीके से कंप्लीट ऑक्सीडेशन करा देना है, ठीक। चलो आगे बढ़े, मैं आपको और क्वेश्चन इसमें प्रैक्टिस करवा देता हूं।
ध्यान रखना रिएजेंट आप क्या यूज कर रहे हो। अगला बताना आप जरा, है ना। देखो ऐसा लगा है, इसका ऑक्सीडेशन कराओ आप, है ना। ऐसा लगा है, इसका ऑक्सीडेशन कराओ, इस तरीके से कराते जाओ, करो ट्राई करो। अभी जो बताया मैंने वही रूल लगाना है ना, साथ में करते जाओ मेरे, है ना, सीख जाओगे। अगला देखना जरा, अगर मैंने दो अल्काइल लगा दिए, ऐसा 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 ऐसा, कितने भी लगा सकते हो आप, है ना। सभी में रिएजेंट सेम है आपका। रिएजेंट क्या है यहां पर? K M N O four, K O H और एसिडिफिकेशन। सभी में जो रिएजेंट अपन ले रहे हैं वो क्या ले रहे हैं? K M N O four in presence of basic medium heating कराते हैं और फिर एसिडिफाई कर देते हैं इस तरीके से, है ना। चलो बताना जरा, इस रिंग का यहां पर जो एच है वो अल्फा एच होंगे, एटलीस्ट वन भी आपको मिल गया तो पूरा ग्रुप कन्वर्ट हो जाएगा, ये पूरा का पूरा क्या बन जाएगा? बेंजोइक एसिड, ठीक है। पूरा ग्रुप कन्वर्ट हो जाएगा बेंजोइक एसिड में, ठीक है। यहां देखो इसके पास एटलीस्ट एक एच मिल गया, यस, बेंजीन के रेस्पेक्ट में देखना है तो पूरा का पूरा ग्रुप बन जाएगा क्या बेटा? बेंजोइक एसिड। समझ रहे हो बात को? ये रिएक्शन है, कितनी आसान रिएक्शन है। आ जाओ जरा, अगर दो जगह है तो दो जगह सोच लो कैसे। इस पर जो एच होंगे वो क्या होंगे? अल्फा एच होंगे। इस पर जो एच होंगे वो क्या होंगे? अल्फा एच होंगे, ठीक। तो ये सी ओ एच और ये सी ओ एच बन जाएगा, है ना। तो यहां आ जाएगा सी ओ ओ एच और यहां आ जाएगा सी ओ ओ एच, इस तरीके से। बहुत सिंपल है। अगला देखो, इस वाले पर और इस वाले पर देखो दोनों जगह एच है, अल्फा एच आपको मिल जाने चाहिए बस, है ना। तो यहां सी ओ एच और यहां सी ओ एच, इस तरीके से होता है ये, बहुत आसान है। अगला बताओ, इधर भी एच है, इधर भी एच है, इधर भी एच है। बेंजीन के रिस्पेक्ट में सभी जगह अल्फा एच है, इसका मतलब सभी जगह क्या आ जाएगा? सी ओ ओ एच। क्या आ जाएगा? सी ओ ओ एच, इस तरीके से। समझ रहे हो बात को? तो ऐसी रिएक्शन होती है। अगर मैं और करवा देता हूं क्वेश्चन तो देखो जितने देखोगे उतना अच्छा रहेगा आपके लिए। और देखो, और सवाल देख लो, रिएजेंट आपका यही है सब में, है ना। देखना जरा, बेंजीन ऐसा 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 ऐसा, ठीक है, इसका बताओ। बेंजीन ऐसा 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 ऐसा, इधर भी लगा लो एक रिंग।
बता दो जरा फटाफट से। कुछ नहीं करना, बस तुम्हें ये देखना है कि अल्फा एच है मतलब पूरा ग्रुप सीओएच बना देंगे, है ना, देखना। तो इस बेंजीन के रेस्पेक्ट में इधर, अच्छा ये तो कर लो पहले, इस बेंजीन के रेस्पेक्ट में यहाँ एच है, यहाँ भी एच है, तो ऑक्सीडेशन करा दो। तो इधर से ऑक्सीडेशन होगा तो सीओएच लगा देना और नीचे से ऑक्सीडेशन में सीओएच लगा देना। तो बाकी कार्बन का क्या हुआ बेटा, ये सारे बॉन्ड ब्रेक हो जाते हैं ना, इतना स्ट्रांग होता है ये, सारे बॉन्ड ब्रेक कर देता है ये, तो ये सब एक एक कार्बन के CO2 water बनाते जाएँगे, है ना। तो वो सब नहीं पूछते, आप बस डायरेक्ट आंसर लिख सकते हो। अगला बताओ, इधर है, इधर है, इधर है और इधर है, सभी जगह एच है, मतलब बेंजीन के चारों जगह पे क्या आएगा, सीओएच, इधर आएगा, इधर आएगा, इधर और इधर आएगा, ठीक है, इस तरीके से। समझ रहे बात को, बहुत आसान है। एक एम आई स्टार वाला पॉइंट लिख लेते हैं। अगर एच नहीं हुए तो ऑक्सीडेशन मत करा देना, है ना। तो ये बेंजीन है, C, C S three, C S three, C S three. देखो अब इसका अलाइलिक या बेंजाइलिक एच नहीं है, मतलब बेंजाइलिक ही सोचोगे क्योंकि बेंजीन के रेस्पेक्ट में ग्रुप लगे, तो यहाँ पर एच नहीं है, इसका मतलब नो रिएक्शन, ठीक है, ध्यान रखना, क्योंकि एच है ही नहीं ना, तो ऑक्सीडाइजेबल नहीं है, ठीक, समझ गए बात। अगर कभी ऐसा हो जाता, ध्यान से सुनना, ये तो पहला, दूसरा, अगर ऐसा हो जाता कि दो रिंग दी जाती, यहाँ प्लस एम और ये कुछ नहीं होता, तो जो रिंग ऑक्सीडाइज होती है वो एक्टिवेटर रिंग होती है। एक्टिवेटर रिंग का मतलब प्लस एम ग्रुप एक्टिवेटर होते हैं, तो प्लस एम वाली जो रिंग है, ये वाला पार्ट ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा, तो यहाँ से इधर और यहाँ से इधर दो जगह से कनेक्टिविटी है। देखो कनेक्टिविटी जिधर जिधर से उधर सीओएच बन जाता है यार, बस इस तरीके से। अगर माइनस एम होता, अगर माइनस एम होता, अगर माइनस एम होता तो माइनस एम डीएक्टिवेटेड रिंग होती है, क्यों, माइनस एम इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करते हैं, तो ये ज्यादा एक्टिवेटेड है इसके मुकाबले में, तो माइनस एम वाला ग्रुप यहीं रहता और इधर से रिंग ऑक्सीडाइज हो जाती, तो सीओएच और सीओएच इस तरीके से होता है, ठीक है। आपको मैकेनिज्म की कोई जरूरत नहीं है, बस डायरेक्ट कर लो कि अगर अल्फा एच हुआ तो सीओएच लगा देना, जहाँ जहाँ से कनेक्टिविटी वहाँ वहाँ से सीओएच लगाना है, ठीक है। एक ऐसे रफ में पूछ लेता हूँ, चलो अगर आपको कुछ भी दे दिया जाए, मान लो इस तरीके से दिया है, एक दो तीन चार पाँच छह, क्या करोगे, सभी जगह सीओएच बनाते जाओगे। मान लो ऐसा आ गया तब भी ये सीओएच बनेगा, ऐसा आएगा तब भी ये सीओएच बनेगा, ऐसा आएगा तो ये नहीं बनेगा लेकिन ये सारे बन जाएँगे, है ना। तो इस तरीके से होता है, समझ गए रिएक्शन क्या करना है। फिर से सुन लो जरा, बेंजीन अगर लगी है उस पर कनेक्टिव कार्बन, मतलब जो कनेक्टेड कार्बन है पहला कार्बन, वहाँ अगर एच हुआ तो पूरा ग्रुप ऑक्सीडाइज होकर सीओएच बना देगा। जितनी जगह कनेक्टिविटी होगी सभी जगह सीओएच लगा देना, है ना। चलें आगे, चलो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से देख लो, ये हम पढ़ चुके हैं। CO2 की रिएक्शन कराई थी यार, याद होगी आपको, एक बार फिर से लिख देता हूं। आर एम जी एक्स, इसकी रिएक्शन कराई थी बेटा किससे? CO2 से, ठीक है, आर एम जी एक्स की CO2 से। तो जो आर माइनस होता है बेटा, कौन सा आर माइनस, ये अटैक करता है इस पर, ये बॉन्ड ब्रेक होगा, क्या बनता था? R C double bond O पहले से लगा है, single O negative M G X, ऐसा दिखेगा। अब तुम क्या करते हो, इसको एसिडिफाई, मतलब पानी में डाल दो, या तो एसिडिफाई एच प्लस ना भी लाओ तो पानी में डाल दो, काम हो जाएगा। पानी में डाला, ये बेस, ये एसिड की तरह काम करेगा, आर सी ओ एच बन जाएगा, ठीक है। मतलब सी ओ टू दे देना, तो जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का अल्काइल पार्ट है बस वो जोड़ देना, ठीक है, ऐसा होता है। एक क्वेश्चन करोगे? चलो कर लो। मान लो ऐसा दिया है P H M G B R, इसकी रिएक्शन तुम करा रहे हो सी ओ टू फोर्टीन, बताओ क्या बनेगा? ये अटैक करेगा इस पर P H C O O negative, इसी तरीके से अटैक होगा पूरा, है ना, एम जी एक्स बनेगा और पानी डाल दोगे तो P H C O O H बनेगा, इस तरीके से, ठीक है, समझ गए। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला देखो, from hydrolysis of cyanide and acid derivative, नई रिएक्शन है लेकिन कोई नयापन जैसा नहीं है। हाइड्रोलिसिस ऑफ साइनाइड तो मैं आपको बता चुका हूं, एसिड डेरिवेटिव कोई भी आ जाए सिमिलर हाइड्रोलिसिस होता है। तो पहले मैं आपको साइनाइड का बता देता हूं, एक बार फिर से रिवीजन हो जाएगा आपका, है ना। साइनाइड का हाइड्रोलिसिस कैसे बताया था मैंने, दो टाइप से हाइड्रोलिसिस बताया था। एक बताया था अगर H three O positive partial hydrolysis बोले, अगर लिख दे पार्शियल, है ना, तो क्या करोगे बेटा, दोनों पाई बॉन्ड ब्रेक करना है। क्या करना है? Pi bond. तो ये दोनों पाई बॉन्ड ब्रेक होंगे, ये प्लस और ये माइनस है बाई पोलैरिटी, और वाटर मतलब H plus और OH माइनस का एडिशन। लेकिन पार्शियल में सिर्फ दोनों बॉन्ड ब्रेक होते हैं, जहां माइनस है वहां H plus दे देना, दो बॉन्ड ब्रेक करे तो दो दे देना, और जहां पर प्लस है वहां OH नेगेटिव दे देना, खत्म। तो एक ही कार्बन पर दो OH आएंगे, ऐसा दिखेगा, और सिंगल नाइट्रोजन पे दो H आ जाएंगे। अब एक ही कार्बन पे दो H water निकाल दोगे, ठीक, तो ये फाइनल फर्दर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, C double bond O N H two में, ऐसा, ठीक, ये पार्शियल हो गया। लेकिन अगर मुझे कंप्लीट हाइड्रोलिसिस कराना है, ध्यान से देखना, कंप्लीट में क्या होगा, C triple bond N. Complete में वो लिखेंगे नहीं, अगर कुछ नहीं लिखा है तो कंप्लीट है ऑटोमेटिकली, है ना। क्या करना है, यहां से तीनों बॉन्ड ब्रेक कर देना, H plus H plus H plus, O H minus O H minus O H minus, ठीक है, तीन इसको दे दो, एक ही कार्बन पर तीन OH आएंगे, और तीन OH आएँगे तो दो OH में से वाटर निकाल दोगे, ये OH ये H, तो क्या बन जाएगा further, R C double bond O OH, ऐसा दिखेगा। समझ रहे बात को? मतलब साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से एसिड बनता कंप्लीट से, लेकिन अगर पार्शियल कराया तो R C O N H two, ठीक। मतलब तुमने इससे क्या बना दिया, अमाइड बना दिया, और इससे क्या बना दिया, एसिड बना दिया, ठीक। अब मैं एसिड डेरिवेटिव का बताता हूं आपको, ये तो साइनाइड वाले हो गए, अगला है, हाँ अब मैं एसिड डेरिवेटिव ले रहा हूं, ठीक। जनरल रिएक्शन लिख देता हूं क्या, R C double bond O Z. अब तुम जेड वेरी करते हो, मैंने आपको बताया था एसिड डेरिवेटिव ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में। अब जेड वेरी करते जाओ बेटा, क्या क्या, ध्यान से देखना, जेड को तुम क्या क्या ले सकते हो। यहां जेड आ सकता है सीएल, तो एसिड क्लोराइड हो जाएगा, ठीक है। अगर मैंने यहां पर, चलो मैं अलग से ही लिख देता हूं, अगर मैंने जेड यहां पर सीएल ले लिया तो तुम्हें यह क्या दिखेगा, R C double bond O C L. और इसका अगर तुम्हें हाइड्रोलिसिस कराना है, ठीक है, अब इसमें भी हाइड्रोलिसिस दो टाइप का हो सकता है, एक एसिडिक और एक अल्कलाइन। अल्कलाइन का मतलब बेस के साथ ट्रीट करा दो, एसिड का मतलब एच थ्री ओ पॉजिटिव, है ना। मतलब इसमें वाटर का एडिशन करना है, तो कैसे करना है, वाटर का एडिशन कैसे करोगे, ये बॉन्ड तोड़ोगे, Cl पे माइनस और C पर प्लस आएगा, यही आएगा। और एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलिसिस का मतलब वाटर का एडिशन, क्रॉस में जोड़ दो प्लस माइनस, तो कैसा दिखेगा, R C double bond O O H plus H C L निकलता जाएगा, है ना, एच सी एल निकल गया। अगर तुम्हारा, ये तो हो गया एसिड क्लोराइड, अगर तुम्हारा Z हुआ ओ सी ओ आर डैश, ठीक है, तो ये बन जाएगा एनहाइड्राइड। कैसे, R C double bond O O C double bond O R dash. अब तुम्हें कराना है क्या, हाइड्रोलिसिस, ध्यान से देखते जाना। अब तुम्हें इसका हाइड्रोलिसिस कराना है, हाइड्रोलिसिस का मतलब वाटर जोड़ना है। कैसे, ये बॉन्ड तोड़ो और ये बॉन्ड तोड़ो, ठीक, यहां प्लस, यहां माइनस, यहां प्लस और यहां माइनस। क्या करोगे, इसको दे दोगे बेटा OH, इस तरफ OH दे दोगे, OH नेगेटिव, इधर क्या दे दोगे H plus, इधर क्या दे दोगे OH नेगेटिव, और इधर क्या दे दोगे H plus. तो ये वाला पार्ट क्या बन गया, R C O O H plus right side वाला पार्ट, ये वाला पार्ट क्या बन गया, R dash C O H, ऐसा, मतलब दोनों एसिडिक पार्ट बन जाएँगे, ठीक है। तो एसिड क्लोराइड एनहाइड्राइड। अगला देखो, अगर मैंने ऐसा ले लिया, Z को ले लिया ओ आर डैश, ठीक, तो R C double bond O O R dash hydrolysis कराना है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा, ध्यान से देखना, ये बॉन्ड तोड़ेंगे, इसको H plus और इसको OH माइनस। तो आप ध्यान से ऑब्जर्व करो, रिएक्शन देखो क्या हो रही है। रिएक्शन में जो Z वाला पार्ट है, ये वाला, ये Z वाला पार्ट हट रहा है, मतलब CZ bond break हो रहा है, है ना। तो CZ bond break हो रहा है, ध्यान रखना आप, है ना। तो ये बन गया बेटा एसिड RCOH और प्लस क्या बन गया R dash OH alcohol. अगर तुम यहां पर अमाइड लेते हो, ये तो हो गया क्लोराइड एनहाइड्राइड एस्टर, एक और होता है एसिड डेरिवेटिव में अमाइड। मान लो तुमने NR2 ले लिया, तो R C double bond O N R two H three O positive, क्या करना है, बॉन्ड ब्रेक करना है। ये इधर आएगा क्या H plus और इधर आएगा क्या OH माइनस, तो R C O O H plus R two N H, ऐसा होता है। समझ रहे हो क्या हो रहा है? बॉन्ड ब्रेक करते जाओ, एच ओ एच से करते जाओ बस। तो ये वाला पार्ट देखो जरा फिक्स आ रहा है इधर और इधर वेरी कर रहा है, वो डिपेंड करता है ऐसे डेरिवेटिव आपका क्या है, लेकिन हाइड्रोलिसिस का पैटर्न यही होगा, ठीक। अब इसमें एक अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस भी होता है। अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस में आप क्या करो, मैं आपको सीधा सीधा बता देता हूं। अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस मतलब बेसिक मीडियम में कराना है। जैसे मान लो एस्टर है, मैं इससे ही बता देता हूं, एस्टर है, ठीक है। तो एस्टर का अगर आपको अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस कराना है, क्या अल्कलाइन मतलब बेसिक मीडियम में, ठीक। तो ये आप बॉन्ड ब्रेक करो, ठीक है, इसको H और इसको OH दे दिया आपने। अब यहां जो एसिड वाला पार्ट बन रहा है ना, इसका सॉल्ट बना दो बस, सॉल्ट मतलब एनायन बना दो, ऐसा दिखेगा, ठीक। तो अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस में आपको जो एसिड बना रहे थे ना, वो O negative, मतलब यहां पर CO negative आ जाएगा सभी जगह पे अल्कलाइन हाइड्रोलिसिस में, है ना। तो ये होता है। बाकी एसिडिक हाइड्रोलिसिस इंपॉर्टेंट है, अल्कलाइन बस ऐसे ध्यान रखना, ये जो एसिड बन रहा है ना, इन सबका एच हटा दो क्योंकि बेसिक मीडियम होगा ना, CO negative बन जाएगा। चलें आगे, अगला है from oxidative ozonolysis of alkenes and alkynes. पढ़ चुके हो ये रिएक्शन, याद करो यार, अब तो याद आनी चाहिए। अल्कीन में और अल्काइन में ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस याद करो। अल्कीन में कैसे होती थी, सी डबल बॉन्ड सी, यहां आर थ्री लगा दिया, यहां एच लगा दिया, यहां आर वन लगा दिया, ठीक है, आर वन और यहां are to. कैसे करते थे ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस में क्या करते थे बेटा, बॉन्ड ब्रेक करोगे, ओ दो ओ दो निकल लो, अलग अलग कर दो, ये अलग करोगे तो बेटा कीटोन आ गया, ये तुमने अलग किया तो क्या आ गया, कीटोन आ गया, प्लस राइट साइड वाला अलग करोगे तो ओ डबल बॉन्ड सी, यहां क्या आएगा आर थ्री और इधर क्या आएगा एच। लेकिन ये एल्डिहाइड पे मामला नहीं रुकेगा, जैसे ही आपने देखा जिस कार्बन पर ओ आ रहा है उसके सी एच बॉन्ड के बीच में भी ओ इंसर्ट कर दो, सी एच बॉन्ड के बीच में भी ओ इंसर्ट कर दो, तो उधर वाला पार्ट भी एसिड बन जाएगा। मतलब मैं इसको क्या लिख सकता हूं ऐसा, ठीक है। तो ये कहानी थी किसकी, अल्कीन में। अगर मैं अल्काइन में कराता हूं, ध्यान से देखना, R one C triple bond C R two. तो पहले आप क्या करते हो, ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस तो भले ही करा रहे हो, लेकिन पहले रिडक्टिव सोचते हो। क्या करते हो? बॉन्ड ब्रेक होंगे ओ और ओ से, क्या बनेगा? R one C double bond O C double bond O R two. अब तुम बॉन्ड ब्रेक कर दोगे बीच वाला, ठीक है, ध्यान से देखना, ये बॉन्ड ब्रेक करोगे किससे बेटा? ओ एच और ओ एच से। ऐसी करते थे पहले, आप ट्रिपल बॉन्ड में से सिर्फ डबल बॉन्ड को ब्रेक करो, डबल बॉन्ड में कैंची चलाओ, ठीक है, तो डबल बॉन्ड को काटा, ओ और ओ से ब्रेक किया, ठीक, डाई कार्बोनाइल बना, बीच में से तोड़ दो ओ एच और ओ एच से, बीच में से तोड़ दो किससे? ओ एच ओ एच से, तो कैसा दिखेगा? R one C O H plus R two C O H, ऐसा दिखेगा। तो अल्काइन से ये हुआ, अल्कीन से ये हुआ, ठीक। अब इसमें रिएजेंट आप क्या लेते थे बताओ जरा, ओजोनोलिसिस में रिएजेंट तो याद होंगे ना आपको। रिएजेंट्स जो आप यूज करते हो वो क्या क्या यूज करते हो ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस के लिए? O three C C L four water, दूसरा O three C C L four A G two O भी दे सकते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और तीसरा K M N O four acidic medium में या hot K M N O four, ठीक है, या K two C R two O seven या hot K two C R two O seven, ठीक है, इधर आप हॉट भी ले सकते हो, दिख रहा है आपको? हाँ, हॉट लिखा है यहां पे, है ना, या थोड़ा खिसका लेते हैं, लिटिल बिट, अब सही दिख रहा है, ठीक है। तो ये कहानी है, बड़ा आसान सा है, पढ़ चुके हैं तो अपन पहले ही, है ना, रिवीजन करवा दिया मैंने आपका साथ साथ। अब आ जाओ जरा एसिडिक नेचर, जीओसी में पढ़ा था हमने बेटा, जो carboxylic acid होते हैं ना एसिडिक नेचर के होते हैं, तभी तो आप एसिड बोल रहे हो, है ना। तो आर सी ओ एच ये एसिड की तरह काम करे तो क्या करे, एच प्लस रिलीज कर दे। अब इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ जमाने भर की कंपेयर करा रखी है अपन ने, है ना, तो इसका एच प्लस निकल जाए तो ये बन जाएगा। अब क्या क्या रिएक्शन आप इसमें करवा सकते हो, देखो मैं एक साथ सारी रिएक्शन लिख रहा हूं। R C O H acid की तरह काम कर रहा है ना, मतलब क्या निकाल रहा है ये, एच प्लस, क्या निकाल रहा है ये, एच प्लस। अब देखना जरा, सोडियम के साथ हीट करा दो, N A N H two के साथ करा दो, एन ए ओ एच के साथ करा दो, एन ए एच के साथ करा दो, और NaHCO3 sodium bicarbonate test ये करा दो, सभी रिएक्शन देगा ये। और ये एसिडिक मीडियम को इसके वेरीफाई भी करती है ना, डिटेक्शन भी एसिड का। आरसीओएच क्या करेगा, देखो एसिड है तो बेटा एसिड टूटेगा ना, H plus निकालेगा, CO negative. अब मेटल प्लस एसिड क्या देता, सॉल्ट प्लस H2, तो RCONA plus H2, एक H निकला, आधा मोल H2 बना। अगला NaNH2 plus minus RCONA plus NH2 negative H लेकर क्या बना लेगा बेटा, अमोनिया। इधर देखो Na plus HCO3 negative क्या बनेगा, सॉल्ट तो देखो सभी में ही वही बनना है। RCONA plus H2CO3 जो कि CO2 water में ब्रेक हो जाता है, और ये reaction proceed in the production of weaker acid वाला कॉन्सेप्ट है ना। इधर प्लस माइनस, इधर प्लस माइनस, मतलब सॉल्ट सभी में वही बनना है, ठीक है, सॉल्ट सभी में वही बनना है, क्योंकि एसिडिक मीडियम वेरीफाई होता है ना इससे। और जितने भी ये सब बन रहे हैं, H two, ammonia, H two C O three, H two, H two O, ये सब वीकर एसिड है कंपेयर टू एसिड, इसलिए रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाती है। कॉन्सेप्ट बताया था मैंने बहुत अच्छा, समझ गए, एसिडिक नेचर। अगला डिहाइड्रेशन, बहुत आसान है। अगर मेरे पास एसिड है आर सी ओ एच, ठीक है, आर सी ओ एच, तो इसकी रिएक्शन आप करा दो पी टू ओ फाइव के साथ करा दो, या फिर कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four के साथ करा दो। डिहाइड्रेटिंग एजेंट होते हैं ये, क्या होते हैं बेटा, डिहाइड्रेटिंग एजेंट। क्या है ये, डिहाइड्रेटिंग एजेंट, डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स हैं। अब ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट्स का मतलब क्या है, पानी निकालना है। क्या करना है, पानी निकालना है। कैसे, ध्यान से देखना। इसके दो मोल यूज होंगे, यहां लिख देता हूं R C double bond O O H, एक ऐसा लिख लो और दूसरा लिख लो R C double bond O O H. तो यहां से क्या करो, पानी निकाल दो, पानी इस बोतल में पानी भर दो, क्या बनेगा, एनहाइड्राइड। कैसा, R C double bond O O C double bond O R, इस प्रकार बनेगा। समझ रहे हो बात को, ये कहानी है, है ना। चलें आगे। अगला एस्टेरिफिकेशन, अल्कोहल में पढ़ा रखी बेटा मैंने, थोड़ा थोड़ा तो रिवाइज करके बैठो कम से कम, है ना, ऐसी शक्ल देख रहा हूं मेरी, थोड़ा रिवीजन करके आया करो, मुंह उठा के बैठ गए देखो। एस्टेरिफिकेशन क्या होता है, acid plus alcohol acidic medium में, ठीक है। देखो क्या होगा, R C O O एसिड का OH और अल्कोहल से क्या ले लोगे? H। Acid से OH और अल्कोहल से H, ester बन गया। क्या आ गया? R C O O R dash. Acid से बेटा OH और अल्कोहल से H, क्या करना है? वाटर निकालना है। इसके अलावा, इसके अलावा क्या लेते थे? पहला ऐसा, दूसरा आप R C double bond O C L भी ले सकते हो, R dash O H acidic medium, याद दिलाऊं क्या? देखो नहीं पता, ऐसे तोड़ते थे माइनस प्लस, ये plus minus, H C L निकाल लो, याद आया क्या? देखो ऐसा दिखेगा एस्टर। या तुम एनहाइड्राइड भी लिया करते थे, अब तो बेटा याद आना चाहिए। R one C double bond O, O C double bond O, यहां आर ले लो, इधर आर ले लो, ऐसा। अब इधर बॉन्ड ब्रेक कर लो, कैसे करते थे? अच्छा पहले इसका वो लिख लो, दूसरा वाला पार्ट मतलब अल्कोहल वाला, plus R dash O H, acidic medium sir. Bond तोड़ना आता है क्या? देखो ये ब्रेक हुआ माइनस प्लस, यहां प्लस माइनस, ये एच प्लस इसके पास, आर सी ओ एच अलग बन गया और एस्टर बना क्या? R C O O R dash. ठीक है, तो एस्टेरिफिकेशन बड़ी सिंपल रिएक्शन, सब कुछ मैंने बता रखा था। पहले किसको प्रोटोनेट करना है, कार्बोकैटायन किसका स्टेबल होना चाहिए, इधर वाले का, ठीक है, और इसके लिए न्यूक्लियोफिलिसिटी ज्यादा होनी चाहिए क्योंकि अटैक होता था। इसका मैकेनिज्म पूरी बता रखी है डिटेल में, क्वेश्चन भी करा रखे हैं, बस रिवीजन करवा रहा हूं आपको, है ना। अगला है reaction with P X three, P X five, S O X two and ammonia के साथ। ठीक, ध्यान से देखना जरा, थोड़ा थोड़ा याद आ रहा होगा आपको पुरानी रिएक्शन। देखो हमने एल्कोहल में पढ़ी थी, अब एसिड में आ जाओ। आर सी ओ एच की रिएक्शन, चाहे आप पी एक्स थ्री ले लो, चाहे आप पी एक्स फाइव ले लो, चाहे एस ओ एक्स टू और चाहे अमोनिया, ठीक है, अमोनिया के साथ हीटिंग कराते हैं एक्चुअल में, ठीक, ध्यान से देखना। पी एक्स थ्री के साथ क्या बनेगा? R C double bond O X, ऐसा दिखेगा। पी एक्स फाइव के साथ क्या बनेगा? R C double bond O X, again ऐसा दिखेगा। एस ओ एक्स टू के साथ क्या बनेगा? R C double bond O X, ऐसा ही बनेगा ना। बस होगा क्या, इस वाले में याद करो क्या निकलता था, H three P O three, यहां P O C L three या P O X three plus H X, अगर आपने एक्स लिखा है तो एक्स ही लिखो। और इसमें क्या बनता था, S O two plus H X. और अगर तुमने यहाँ पर SOCl2 ले ली तो डार्जन्स रिएक्शन जैसी है, सेम टू सेम है ना। और ये ब-, मस्त होती है, मतलब ये बढ़िया होती है। क्यों? क्योंकि SO2 और HCl क्या होते हैं, गैस उड़ जाते हैं, आपको यही मिलता है। तो एसिड हैलाइड बनाने की प्रिपरेशन बोल सकते हो आप इसको, ठीक है। अब अगर तुमने इसके साथ अमोनिया की हीटिंग कराई तो सबसे पहले क्या होगा, ये एसिड की तरह काम करेगा, ये बेस की तरह, तो सॉल्ट बनेगा, सबसे पहले सॉल्ट बनेगा, ठीक है। अगर तुमने हीटिंग पहले नहीं लिखा है तो तुम इसका बनाओगे क्या बेटा, सॉल्ट बनाओगे ऐसा। और इसको हीट कराने पर देखना R C O minus N H four plus ले लिया। अब बेटा जब इसकी हीटिंग कराओगे पानी निकाल दोगे, कहां से, इधर से दो एच, यहां से दो एच, और, और, और कहां गया, क्या बनाना है, हाँ वाटर निकालना है, इन दोनों में से कोई भी एक ओ ले लो, एच टू निकालना है, इधर से दो एच ले लिए, ठीक है, इधर से मैंने ये ओ ले लिया, तो आप क्या करो यहां से वाटर निकाल दो, तो R C double bond O आ जाएगा और एन एच टू आ जाएगा, वाटर निकल गया, ठीक है, इस तरीके से। तो अमोनिया के साथ आपको हीटिंग करानी है। अब इसको डायरेक्ट कैसे लिखोगे, ठीक है, यूजुअली एनसीईआरटी में पहले सॉल्ट बनाया जाता है फिर हीट करा के ये लिखते हैं। मान लो अमोनिया के साथ सीधी हीटिंग दे दी तो आप ये डायरेक्ट कैसे बनाओगे, बहुत आसान है। ये इसको ऐसे लिख लो माइनस प्लस, अमोनिया क्या है एच प्लस और एन एच टू माइनस, खत्म। प्लस को माइनस से, माइनस को प्लस से, सीधा आंसर। देखो प्लस को माइनस से और माइनस को प्लस से, ऑर्गेनिक में यही हो रहा है इतने दिनों से, है ना। चलो भाई आगे बढ़े, तो डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा इससे। अगली रिएक्शन बेटा डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन, ठीक है, ध्यान से देखना, पढ़ चुके हो आप ये एल्केन में यार। देखो डीकार्बोक्सिलेशन में क्या होता था, R C O H N A O H C A O three two one mixture लेते थे, क्या उड़ा देते थे, सी ओ टू, इसको उड़ा दो, क्या बन गया, आर एच बन गया, ऐसी करते थे, ठीक है। कोलवेज अगर ले लिया तो यहां सॉल्ट हुआ करता था, R cook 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 electrolysis, ठीक है। कैसे बनाते थे इसका तरीका मैंने डायरेक्ट बताया था वुर्ट्ज रिएक्शन जैसा, क्या आर सी ओ के इस बॉन्ड को ब्रेक करेंगे, रेडिकल रेडिकल बनाएंगे, और ऐसा ही आर रेडिकल अपने एक और आर रेडिकल से कंबाइन होके क्या बन जाएगा, आर आर बन जाएगा। मतलब इतने वाले पार्ट को डबल करने का, आर के साथ आर को जोड़ने का, आंसर बनाने का, ठीक है, खुश रहने का। चलें आगे, चलो भाई ये दोनों रिएक्शन रिपीट है। रिडक्शन बाय एलएएच ये भी रिपीट है आपकी, कई रिएक्शन अब रिपीट ही हो रही है, क्यों, किसी की मेथड ऑफ प्रिपरेशन होती है तो किसी की प्रॉपर्टी बन जाती है, है ना। रिडक्शन बाय एलएएच देखना, आर सी डबल बॉन्ड ओ क्या आएगा बड़ा, ओ एच, एलएएच क्या करता है, रिडक्शन करेगा, एस बी एच वगैरह इसका रिडक्शन नहीं करता, एच टू एन आई में भी हम ये नहीं लेते, क्यों, एच टू एन आई में हम इसका पहले एस्टर बनाते हैं, फिर एस्टर को हम क्या कराते थे, रिडक्शन कराते थे एच टू कैटलिस्ट के प्रेजेंस में, है ना। तो अपन अगर एसिड है एल एच ले लिया मैंने, तो आप क्या करोगे, इसको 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 तोड़ दोगे। कैसे, ध्यान से देखना। रिडक्शन में क्या करते हो, ये बॉन्ड ब्रेक किया, किससे, एच और एच से।
यहां एल्डिहाइड बना, ये पाई बॉन्ड ब्रेक किया, किससे? एच और एच से, तो R C H two O H, R C H two क्या आएगा? O H. L H के अलावा जो दूसरा रिएजेंट यहां काम आता है वो ले सकते हो आप B two H six T H F, इतना बस ये। अब इसको उससे कंफ्यूज मत होना, B two H six T H F H two O two H minus hydroboration oxidation से ना, यहां सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोबोरेशन वाला रिएजेंट उठा लो, वो भी सेम यही रिडक्शन करता है, एल्कोहल तक ले आता है, ठीक है। तो एसिड के रिडक्शन के लिए एल एच ले सकते हो आप, एस बी एच नहीं ले सकते, और बी टू एच सिक्स भी आप ले सकते हो। जैसे मान लो ऐसा लिखा है इस प्रकार से सी ओ एच और आपसे बोल दे एल एच या B two H six T H F, क्या करोगे? इस बॉन्ड को तोड़ देंगे, क्या कर देंगे? तोड़ देंगे ऐसे, ये टूटा एच और एच से, ये वाला भी तो ब्रेक करेंगे सर, ऐसा ऐसा क्या आएगा sir? C H three C H two, सही है ना, सी एच टू दो एच आ गए और वो H, ethyl alcohol, acetic acid से इथाइल अल्कोहल ही बनेगा। अगली रिएक्शन कितनी बार आई है आपकी जिंदगी में, बस। अब क्या आ गया? सी ओ एच आ गया। क्या होता है इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में? ये माइनस एम होता है, मतलब माइनस एम का मतलब क्या है? मेटा डायरेक्टर, मेटा डायरेक्टर या मेटा डायरेक्टिंग, मतलब जो ये इलेक्ट्रोफाइल देंगे ये बताएगा कि मेटा पे जाओ, ठीक है। तो एम ए का मतलब क्या होता है? मिक्स्ड एसिड। क्या है? मिक्स्ड एसिड। मिक्स्ड एसिड मतलब क्या है? Concentrated H N O three plus concentrated H two S O four. देखो कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four ऐसा आएगा। और ये दोनों बेटा मिलकर क्या देते हैं तुमको? ये तुमको मिलकर देते हैं क्या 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 क्या, ये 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 एनओ टू प्लस है ना। और जब एनओ टू प्लस के साथ रिएक्शन होती है तो इसके मेटा पर लगाना है, क्योंकि ये है मेटा डायरेक्टर। ऐसा इसमें क्या करोगे? B R two F E B R three, यो तुमको क्या देता है? यो देता है तुमको बी आर प्लस, जो कि एक इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। क्या आ जाएगा? सी ओ एच, और यहां पर ब्र बियर, ठीक है, ऐसा देख रहा हूं, ये कहानी है, समझ गए? हम्म, तो कहानी कुछ ऐसी है, यहां तक हम पहुंच गए हैं ना।
अगली है H V Z reaction, Hell Volhard Zelinsky reaction, या इस रिएक्शन का एक और नाम है हमारा वतन जिंदाबाद, ठीक है। तो H V Z reaction, Hell Volhard Zelinsky, नई रिएक्शन आपके सामने विद मैकेनिज्म सारी चीजें एक्सप्लोर करेंगे। ध्यान से देखना, पहले मैं आपको डायरेक्ट मेथड बताऊंगा फिर मैकेनिज्म पे चलेंगे। आर सी एच टू लगाओ पहले, R C H two C double bond O H, इसकी रिएक्शन होती है रेड फास्फोरस एक्स टू के साथ, ठीक, फिर पानी डाल देते हैं तो क्या बनता है इसके, ध्यान से सुनना, किसके, इसके, इसके, किसके, इसके, देखो इस वाले के अल्फा कार्बन पर, ध्यान से इधर, इसके अल्फा कार्बन पर यहां पर एक एच हटाएंगे, एक एक्स लाएंगे, ठीक है, कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, R C H X C O H, खत्म। एच हटाकर एक्स लगाना है, आप चाहो तो ऐसे याद रख सकते हो। देखो जरा इस तरीके से, देखो एच एक्स निकालेंगे, final answer sir, final answer, देखो सही है ना, यही तो बात है। चलो अब हम देखेंगे इसकी मैकेनिज्म, क्या देखेंगे, मैकेनिज्म। तो बड़ा मैकेनिज्म पे चलेंगे, कैसे होता होगा, कैसे कैसे हुआ, देखो जरा ऐसा आर सी डबल बॉन्ड ओ, ना बेटा ना, R C H two C double bond O H, ये है। अब सुनना जरा, सबसे पहला काम red phosphorus plus X two आपस में रिएक्शन करके देंगे पी एक्स थ्री, सबसे पहला। तो इसकी रिएक्शन रेड फास्फोरस और एक्स टू के साथ होगी तो क्या बनेगा, पी एक्स थ्री। और ये रिएक्शन बेटा अभी पीछे पड़ चुके हो तुम, देखो जरा, OH हटाकर एक्स लगाना है, OH हटाकर एक्स लगाना है, है ना, OH हटाकर एक्स लगाना है। अच्छा यहां पर अपन ने मैकेनिज्म का, मैकेनिज्म का हेडिंग नहीं डाला सर, मैक ऐसा ऐसा ओ ऐसा मैकेनिज्म, ठीक है, ध्यान से देखना, वापस आओ, OH हटाकर एक्स लगा देंगे, R C H two C double bond O X, ठीक है। अब बनाएंगे बेटा इसका इनॉल फॉर्म, क्या बनाएंगे, इनॉल फॉर्म, ठीक, कैसे, ये वन ये टू, अल्फा वाले से थ्री, थ्री से एच वन पे वन टू का वन टू थ्री पर शिफ्ट कर देंगे, क्या आएगा, क्या आएगा, R C H double C O H और एक्स, ऐसा दिखेगा। अब इसके बाद X2 molecule तो थे ही आपके पास, X2 molecule, तो X2 molecule अगर थे तो X2 molecule ऐसे लिख लिए। ये ऑक्सीजन अपना लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट करेगा, ये बॉन्ड पेयर लोन पेयर में कन्वर्ट करेगा और ये इस पर अटैक कर देगा और ये X निकल जाएगा। इन स्टेप को हम ऐसे भी दिखा सकते हैं, देखो ये लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट हुआ और ये बॉन्ड यहां शिफ्ट हुआ, मतलब इस बॉन्ड को यहां शिफ्ट करो और ये निकाल दो। और ये जो बॉन्ड मैंने शिफ्ट किया इसको तुम दो पार्ट में डिस्क्राइब कर सकते हो समझने के लिए। कैसे, पहले ये यहां पर कार्बेनाइन बना, मतलब एग्जैक्ट कार्बेनाइन नहीं बनता, सोच लो ऐसा कि यहां नेगेटिव बना के इस पर अटैक कर देना, मतलब ओवरऑल ये दो स्टेप का मतलब ही ऐसा होता है। इन दो स्टेप को जोड़ दो मतलब यही है। तो बुक्स में ऐसे यूज करते हैं कि डायरेक्ट करो, है ना, अपन ऐसे समझने के लिए दिखा रहे हैं। ये इलेक्ट्रॉन यहां गए और इसने अटैक कर दिया, कैसा दिखेगा, कैसन दिखेगा, R C H, C H पर क्या जोड़ा, X single C double O H और यहां प्लस, यहां एक्स, ये एच प्लस हटा दो, क्यों, ये एक्स नेगेटिव निकला, ये एच प्लस को ले जाएगा। अब आपको दिखेगा R C H X C double bond O X, और इसमें डाल देंगे पानी। पानी का मतलब एक तरीके से हाइड्रोलिसिस होता है, है ना, तो हाइड्रोलिसिस करा दो, बॉन्ड ब्रेक करो, यहां एच दे दो और यहां ओ एच दे दो, तो वापस ये एसिड में कन्वर्ट हो गया और अल्फा हेलो एसिड बना। क्या बना बेटा, अल्फा हेलो एसिड। देख लो जरा मैकेनिज्म एक बार फिर से, ओ एच हटा के एक्स लगाया, टॉटोमर बनाया। अब ये लोन पेयर बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर लोन पेयर में, लोन पेयर से यहां अटैक, ये निकल गया, ऐसा बना, एच हटा दिया, ऐसा बना, हाइड्रोलाइज कर दिया, ये बन गया क्या, अल्फा हेलो हेलो एसिड। ठीक है, ये कहानी है। ठीक, लेकिन अगर आपको मान लो यहां अलग हेलोजन दिया जो PX3 बना रहा है और यहां अलग हेलोजन दे दिया, तो फिर अब ये देख लेना किसका आपको सब्स्टिट्यूशन कराना। जैसे ध्यान से देखना, मैं आपको एक क्वेश्चन से समझा रहा हूं। जैसे ये है, देखो यहां पर उन्होंने, यहां पर उन्होंने red phosphorus plus B R two दिया, बी आर के अलावा कोई भी हेलोजन नहीं है, मतलब सीधे करो क्या, इधर से ये वाला एच हटा के, क्योंकि यही वाला अल्फा है ना, तो यहां से एच हटा के क्या लगा दो, बी आर। तो यहां से एच हटा के क्या लगाते हो, बी आर, यही तो सीखा हमने डायरेक्ट। ठीक, लेकिन अगर तुम्हें दो हेलोजन दे दिए, एक पीबीआर थ्री में दे दिया और एक सी एल टू में दे दिया, ठीक है, तो बताओ कौन सा वाला हेलोजन सब्स्टिट्यूट करता। देखो एक्स टू वाला, देखना एक्स टू वाला हेलोजन आता है इस कार्बन पे, देखो एक्स टू वाला हेलोजन इस कार्बन पे आ रहा है, ये वाला हेलोजन क्या आ रहा है इधर से, ठीक। इसका मतलब जो आपको C L two B R two वाला होगा यहां पर, ये इस वाले से तुम्हें हटाना है। मैं इसको गोले में बंद कर देता हूं, अच्छा रहेगा।
इस वाले का आपको सब्स्टिट्यूशन कराना है, मतलब इस वाले Cl को तुम्हें यहां जोड़ना है, तो आंसर आएगा C H two C L C O H, ये आएगा। समझे बात को? इससे मतलब नहीं, ये तो हाइड्रोलाइज हो जाता बाद में। इधर क्या लगा है, बाद में देखो कौन सा हेलोजन है, बी are to, तो ये सब्स्टिट्यूट कराना है। यही तो सीखा हमने मैकेनिज्म से, C H two B R C O H, ये कहानी है इसकी, समझ गए? वाह यार, चलो भाई आगे बढ़े। हीटिंग इफेक्ट इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट हीटिंग इफेक्ट है बीटा कीटो एसिड, जितने स्टार लगाओ उतने कम है, जितने यहां सितारे लगाओ उतने कम हैं, और कम का मतलब इनफाइनाइट है। कैसे बनाते हैं यार इनफाइनाइट? ऐसा ही बनता है ना। हाँ, जितने लगाओ उतने कम है, मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो पहले मैं डायरेक्ट बताऊंगा फिर मैकेनिज्म बता दूंगा। बीटा कीटो एसिड कैसा दिखता है? R C double bond O C H two C double bond O O H. देखना जरा, इसके रेस्पेक्ट में इसके, इसको क्या बोलूंगा, इसको क्या बोलूंगा अल्फा, और इसको बोलूंगा बीटा। ध्यान से देख लो जरा, ऐसे बोलूंगा ना मैं, ध्यान से, बहुत ध्यान से। इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, क्लियर है? इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, ठीक। तो आपको करना क्या है, अल्फा से जो सीओएच लगा है ना, सीओएच सीधा सीधा इधर से CO2 उड़ा दो, ये CO2 उड़ा देंगे, ठीक। तो क्या दिखेगा ऑन हीटिंग, ये बना लेता है ketone, R C double bond O C H three, ऐसा दिखेगा। अब कैसे होता होगा उसको समझने के लिए मैकेनिज्म सीखनी पड़ेगी। क्या मैकेनिज्म, देखना जरा मैकेनिज्म क्या है इसकी, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। अगर मैं मैकेनिज्म समझाने की कोशिश करूं तो ऐसे बना लेता हूं, देखो R C double bond O, यहां सी एच टू, ठीक है, ये सी डबल बॉन्ड ओ ओ और यहां एच लगा दिया। जब हीट करते हो, हीट करते हो तो पेरीसाइक्लिक रिएक्शन होती है। पेरीसाइक्लिक मतलब हीटिंग पर बॉन्ड फॉर्मेशन बॉन्ड ब्रेकिंग होती है। कैसे मैं समझाऊंगा, कैसे समझाऊंगा ध्यान से देखना। इस बॉन्ड को यहां शिफ्ट कराओ, ठीक है, इस बॉन्ड को यहां शिफ्ट कराओ और इस बॉन्ड को यहां शिफ्ट कराओ, ऐसा दिखेगा, ठीक है। तो क्या होने वाला है, एक ट्रांजिशन स्टेट बनने वाली। देखो R C O H O C double bond O, यहां एक बॉन्ड पहले से था, यहां ये था, यहां एक बॉन्ड, ऐसा देखना। अब ध्यान से देखना, बात को समझने की कोशिश करिएगा।
ये बॉन्ड बन रहा है, इधर बॉन्ड बन रहा है, इधर बन रहा है और इधर बन रहा है ना, इधर भी बन रहा है और इधर भी बन रहा है, तीन जगह बन रहा है। और ये टूटा, ये टूटा, ये टूटा, ये टूटा, ये टूटा और ये टूटा, देखो ऐसा, ठीक है। तो मैं लिख देता हूं, ये है bond formation, bond breaking, bond formation, bond breaking, bond formation, bond breaking, इस तरीके से alternate bond formation bond breaking होती है। और एक दो तीन चार पांच छह की रिंग, मतलब six membered cyclic transition state, six membered cyclic transition state is formed, ठीक है। अगर मैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करूं तो पहला तो ये, दूसरा पेरीसाइक्लिक रिएक्शन, पेरीसाइक्लिक क्या होती है रिएक्शन, मतलब हीटिंग पर बॉन्ड में ही अपने ही मॉलिक्यूल में रीअरेंजमेंट हो जाता है, ठीक। और एक बार जो बॉन्ड बनने हैं बन जाएंगे, ब्रेक होने हैं ब्रेक हो जाएंगे, तो उसके बाद कैसा दिखेगा ध्यान से देखना। अब मैं लिख रहा हूं आर, ये बॉन्ड का कुछ नहीं हुआ, यहां एक बॉन्ड बचा ओ, ओ ने क्या करा, एच से बॉन्ड बना लिया, इधर से टूट गया ये, है ना, इधर O, double bond C, double bond O, इधर से टूट गया सी एच टू, यहां बॉन्ड बन गया, ऐसा दिखेगा after bond formation and breaking, है ना, समझ रहे हो, ऐसा दिखेगा आपको। अब ये देखो ये क्या बन गया, इनॉल। अगर इनॉल बन गया तो ये इनॉल के फॉर्म में तो एग्जिस्ट नहीं करता ना, कीटो बना लेगा ये, क्योंकि मोनोकार्बोनाइल है, कीटो ज्यादा स्टेबल होता है, और सी ओ टू गैस निकल गई। तो इस मैकेनिज्म के थ्रू आप समझाते हो, ठीक है, समझ रहे हो बात को। लेकिन इसकी एक और मैकेनिज्म बता सकते हो। ये तो क्या हो गई आपकी हीटिंग पर, हीटिंग कराई आपने, एलिमिनेशन रिएक्शन बोल सकते हो इसको, है ना। एलिमिनेशन कौन सी, ई आई बोल सकते हो, क्या बोलोगे, ई आई, एलिमिनेशन। लेकिन अगर बीटा कीटो एसिड में पहले मैंने इसको एसिड बेस करा दी, अगर मैंने बेटा इसकी पहले एसिड बेस करा दी तो ये क्या बना लेगा, सॉल्ट। तो ये मैकेनिज्म फॉलो नहीं होगी, ये तब होगी जब एसिड होता है। तो एसिड के साथ हीट करते हो, मतलब एसिड दिया है हीट कर दिया आपने, बेस नहीं डाला, तो ये मैकेनिज्म फॉलो होगी, एलिमिनेशन इंट्रामोलिकुलर, ऐसा ये मैकेनिज्म फॉलो होगी, ठीक। लेकिन अगर तुमने इसी में बेस डाल दिया तो क्या होने वाला वो देखना, इसका सेकंड पार्ट समझ गए ये रिएक्शन अच्छे से, पेरीसाइक्लिक रिएक्शन है। अगर तुमने यहां पर हीट ना करा के, हीट ना करा के ऐसा कर दिया, पहले इसकी रिएक्शन कराई तुमने बेस के साथ NaOH, ठीक है। तो पहले क्या होगी, एसिड बेस रिएक्शन, ठीक है, NaOH होगी acid base reaction, R C double bond O C H two C double bond O minus N A plus, ऐसा बन जाएगा। तो जब तुम इसकी रिएक्शन पहले एसिड बेस कराओगे तो सॉल्ट बन जाएगा। अब सॉल्ट के बाद क्या होगा वो देखना, यहाँ पर मैकेनिज्म देखना इसकी, मैं सॉल्ट के आगे से बता रहा हूँ। एसिड बेस कराई सॉल्ट बना। अब ये जो सॉल्ट होता है ना तुम्हारा, ये बहुत बढ़िया सॉल्ट है। देखो ये जो सॉल्ट है उसका एनायनिक पार्ट ये बना दिया मैंने। अब ये लोन पेयर बॉन्ड में कन्वर्ट होकर इस बॉन्ड को तोड़ेगा, ओ पे नेगेटिव आएगा, ये वापस आएगा और इसको निकाल देगा लीविंग ग्रुप की तरह। पहले तो वो बॉन्ड टूटता है ना जो वीक होता है, तो वीक बॉन्ड टूटा, नेगेटिव आया, लेकिन फिर वो बॉन्ड बनाना चाहेगा, सी डबल बॉन्ड स्टेबल है तो ये टूट जाएगा। ओवरऑल हम ऐसे लिखते हैं, है ना। आपकी इच्छा दिखाने की तो ऐसे दिखा दो कि इसने अटैक किया और ये निकल गया। जब ये निकलेगा तो बहुत ही मजेदार कंपाउंड बन गया। देखो जब ये निकलेगा तो क्या बनेगा, R C double bond O C H two negative, क्या बना, कार्बेनाइन, ठीक है, क्या बना, कार्बेनाइन, ठीक है। तो वाया कार्बेनाइन मैकेनिज्म आप जाते हो, ठीक है। वहाँ क्या होती थी, इंट्रामोलिकुलर एलिमिनेशन होता था, यहाँ वाया कार्बेनाइन आप जा रहे हो, ठीक, समझ गए बात को। तो यहाँ पर six member transition state form नहीं होती। अगर इंपॉर्टेंट पॉइंट में लिखना चाहोगे तो आप इसमें लिखोगे ऐसा, carbanion intermediate is formed, important point, carbanion intermediate is formed. तो बेटा कार्बेनाइन इंटरमीडिएट के थ्रू आप जाते हो, समझ गए। अब ये कार्बेनाइन रेजोनेंस स्टेबलाइज भी होता है, कैसे, लोन पेयर बॉन्ड पेयर में, बॉन्ड पेयर लोन पेयर में, इनोलेट आयन है ना ये तो, तो ये रेजोनेंस स्टेबलाइज भी बनता है, है ना, ये रेजोनेंस समझा दिया इसका। और ये क्या करेगा, एसिड से एच प्लस दिलवा के एसिडिफाई करके R C double bond O C H three बन जाएगा, बनेगा वही, चाहे आप डायरेक्ट हीटिंग कराओ चाहे बेसिक मीडियम में हीटिंग कराओ, बस मैकेनिज्म अलग-अलग होंगी, बाकी आंसर सेम आएगा, CO2 ही निकलेगा, डीकार्बोक्सिलेशन ही होगा, है ना, ये कहानी है। चलो भाई इस कंपाउंड के बारे में समझ लो। दिख रहा है ये, जब कभी भी इस टाइप का स्ट्रक्चर आ जाए मतलब दिमाग में तुरंत ब्रेड रूल आता है, बिल्कुल सही है। अगर मैं इसको हीट कराता हूँ तो आप यहाँ पे डायरेक्ट ऐसे CO2 मत निकाल देना, क्यों, ध्यान से देखना, इस CO2 के, इस COH के रेस्पेक्ट में ये कार्बन क्या है, अल्फा, ये कार्बन क्या है, बीटा, ठीक है, यही होता है। अब अल्फा वाले कार्बन पर ध्यान से देखना, अल्फा वाले कार्बन पर जब तुम हीट करा के मैकेनिज्म लिखते थे, ध्यान से समझना, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा और ये क्या है, बीटा, सही ना, मतलब यहाँ पर ये अल्फा है और ये क्या है, बीटा, यहाँ पर ये अल्फा और ये क्या है, बीटा। आप देखो जरा, अल्फा कार्बन sp2 hybridise हो जाता है वाया मैकेनिज्म जब चलते हो ना, तो अल्फा कार्बन अगर बेटा तुम्हारा sp2 hybridise है, ध्यान से समझना, अल्फा कार्बन अगर तुम्हारा ये, ये हो जाता है sp2 during mechanism, मतलब ड्यूरिंग हीटिंग, ड्यूरिंग मैकेनिज्म, जब मैकेनिज्म करते हैं ना, इसकी जब बनाते हैं तो ये अल्फा कार्बन sp2 हो जाता है और यहां पर sp2 exist नहीं करेगा। क्यों? ब्रिज हेड ब्रेड्स रूल, इसलिए रिएक्शन नहीं होती, ध्यान रखना। आप बोलोगे सर बेसिक मीडियम में तो सोच लो, करा लो। अगर तुमने बेसिक मीडियम में कराया तो ये क्या बनेगा, मान लो अगर हीट नहीं दिया तो बेसिक मीडियम दे दिया होता तो तुम्हारा पहले ऐसा बनता, पहले एसिड बेस होती, और एसिड बेस अगर होती तो ये क्या करता है, लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट होकर ये बॉन्ड टूटता है, तो क्या बनता तुम्हारा, ऐसा बनता। ये वाला एनायन, ये वाला एनायन जो है नेगेटिव चार्ज, देखो जरा, ये रेजोनेंस में स्टेबलाइज नहीं है यहां पर, मतलब सॉरी रेजोनेंस में स्टेबलाइज है नहीं है, क्यों बोल रहा हूं, रेजोनेंस में स्टेबलाइज है लेकिन अकॉर्डिंग टू ब्रेड रूल ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। मतलब मैंने दो बातें मिक्स करके बोल दी, मैं आपको फिर से क्लियर कर देता हूं, है ना, मुझे अभी याद आ गया क्या बोला मैंने। जब तुम्हारा ये नेगेटिव आया तो तुम सोचोगे कि ये रेजोनेंस स्टेबलाइज है, तो ये नहीं है, क्यों? ब्रेड रूल लगाना है, ऐसा सोचो, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट बोला मैंने। क्या, जब CO2 निकलेगा तो यहां नेगेटिव बनेगा और नेगेटिव रेजोनेंस में नहीं जा रहा है, ठीक है, नेगेटिव रेजोनेंस में अगर चला गया इसका मतलब ब्रेड रूल यहां लग जाएगा। तो ये ध्यान रखना कि ऑन हीटिंग और बेसिक मीडियम में भी कराओगे तो यहां पर रिएक्शन आपकी नहीं होगी। क्यों? अल्फा कार्बन इनडायरेक्टली आपका sp2 की तरफ जा रहा है, बनना जा रहा है, है ना। तो जब तुम यहां पर पेरीसाइक्लिक रिएक्शन से चलते हो, वैसे तो पेरीसाइक्लिक में ही पूछते हैं क्वेश्चन, पेरीसाइक्लिक में चलते हो, पेरीसाइक्लिक मतलब हीटिंग जब कराते हो, एलिमिनेशन जब कराते हो, तो ये अल्फा वाला sp2 हो जाता है ड्यूरिंग मैकेनिज्म। पहले इनॉल बनता है ना, फिर उसके बाद वापस कीटो बनता है, तो इसकी रिएक्शन नहीं होती, डायरेक्ट ध्यान रखना ये। अगला है हीटिंग ऑफ डाई carboxylic acid, ध्यान से देखना जरा। अगर मैं डाई carboxylic acid की बात करूं तो मैं आपको पहले याद कराना चाहता हूं डाई carboxylic acid क्या होते हैं, ध्यान से देखना। डाई कार्बोक्सिलिक होते हैं बेटा कौन कौन से, देखो एक होता है ओ, ठीक, ओ, दूसरा होता है एम, क्या होता है एम, तीसरा एस, ठीक, चौथा जी, पांचवा ए, सिक्स्थ पी, ठीक है, इतने याद रखना। ओम्स गैप क्या है ये, ओम्स क्या है बेटा, ओम्स गैप, ऐसा याद कर लेना, ओम्स गैप।
ऐसा दिख रहा है। अच्छा, ओम्स गैप, अब ये ओम्स गैप कैसे याद रखोगे, ध्यान से देखना जरा। ओम्स गैप किसके लिए याद करोगे वो देखना। ओ मतलब ऑक्सैलिक, ओ मतलब ऑक्सैलिक, एम मतलब मेलोनिक, मेलोनिक एसिड, एस मतलब सक्सीनिक एसिड, जी मतलब ग्लूटेरिक एसिड, ठीक, ए मतलब एडिपिक और पी मतलब पमेलिक। ऐसा होता है, ध्यान से देख लो। Oxalic, malonic, succinic, glutaric, pimelic. इसके बाद एक और होता है सुबेरिक, उसको याद नहीं करना, बस पमेलिक तक याद रखो। अब यहां पर ध्यान से सुनना जरा, ये मैंने आपको क्यों याद कराया। कोई भी डाई carboxylic acid है उसको तुम ऐसे डिस्क्राइब करते हो, C H two whole N C O H और सी ओ एच, ऐसा होता है। अब तुम यहां पर सी एच टू बढ़ाते जाओ तो आपके स्ट्रक्चर आते जाएंगे, मतलब ये सब बनते जाएंगे। कैसे, ध्यान से देखना। मैं यहां लिख रहा हूं n is equal to zero होता है ऑक्सैलिक में, वन होता है मेलोनिक में, टू होता है सक्सेनिक में, तीन होता है ग्लूटेरिक में, चार एडिपिक में और पांच होता है बेटा पमेलिक में। ऐसा मतलब यहां तुम्हें लिखते जाना है। जैसे ध्यान से देखना, बना रहा हूं मैं। अगर मैं ऑक्सैलिक के बारे में बात करूं तो एन को यहां क्या रखना है बेटा, जीरो रखना है, ठीक है, तो ऑक्सैलिक आ जाएगा। जीरो रखने का मतलब सीओएच, जीरो रखने का मतलब क्या है, सी एच टू नहीं है, है ना, सीओएच सीओएच। मेलोनिक में क्या करोगे, एन को वन रखोगे तो यहां आ जाएगा C H two C O H और सीओएच। सक्सेनिक में यहां एन दो रखोगे, C H two C H two C O H और सीओओएच, ऐसा दिखेगा। ग्लूटेरिक में यहां तीन रखोगे, इधर तीन रखो मतलब C H two C H two C H two C O H और सीओएच, ऐसा दिखेगा। एडिपिक में चार रखोगे तो अब मैं डायरेक्ट लिखता हूं सी एच टू चार, चार बार सी एच टू लगा देना, और पमेलिक में एन को पांच रखोगे। समझ गए बात को? इस तरीके से आप याद कर लोगे ये, तो आपको अलग से रटने नहीं पड़ेंगे। Ohm's gap zero one two three four five, Ohm's gap N की value zero one two three four five और ऐसा। बस ये है आपका जनरल स्ट्रक्चर सभी एसिड का, सभी डाई कार्बोक्सिलिक का है ना जनरल स्ट्रक्चर। समझे बात को? ऐसा होता है। अब मैं आपको बताता हूं हीटिंग इफेक्ट, ठीक है। देखो अगर एन तुम्हारा, ध्यान से देखना, अगर एन तुम्हारा जीरो है तो उस केस में CO, CO2 and H2O evolved, मतलब यहां लिख रहा हूं मैं इवॉल्व्ड गैसेस, ठीक है, इवॉल्व्ड सही है। एन अगर वन है, एक में CO2, देखो एन जीरो में तीनों CO CO2 water, N अगर वन है तो CO2, N अगर दो और तीन है तो पानी, और एन अगर चार और पांच है तो CO2 plus पानी, ये दोनों हटेंगे ऐसा। जीरो में तीनों, ठीक है, एक में CO2, दो तीन में पानी और चार पांच में दोनों, ऐसे याद कर लेना। जैसे अब मैं आपको सभी का बता रहा हूं लाइन से, देखते जाना। बताओ जरा, अगर एन जीरो हुआ, अगर एन पहला वाला, अगर एन जीरो हुआ मतलब क्या है, ऑक्सैलिक एसिड है, COH, COH, करा लो जरा हीटिंग। जब तुम इसकी हीटिंग कराओगे, जब तुम इसकी हीटिंग कराओगे तो पानी निकाल दो, सीओ निकाल दो, तो CO2 भी निकाल दो साथ में, है ना। जब तुम इसकी हीटिंग कराओगे तो ये H, ये OH, ये CO2 और ये CO, मतलब CO plus CO2 plus H2O, ऐसा दिखेगा, सिंपल। अगला देखो, अगर यहां पर N आपने वन ले लिया तो जीरो में तीनों, वन में CO2 निकालना है ना। अगर तुमने वन ले लिया तो ऐसा दिखेगा, देखते जाना, ऐसा दिखेगा। इसकी जब तुम हीटिंग कराओगे तो यहां से क्या करोगे बेटा, CO2 निकाल दोगे ये, तो कैसा दिखेगा, CH3 ना, CH3 COH, इस तरीके से, है ना। अगला, अगर तुमने यहां पर N एक हो गया, N अगर दो और तीन लिया तो आ जाएगा दो और तीन, मतलब दो वाला पहले लेता फिर तीन वाला, ठीक है। N अगर दो ले लिया तो CH2, या एक काम करो, बार बार CH2 क्यों लिख रहे हो, बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर सीखे क्यों थे हमने, इसी दिन के लिए तो सीखे थे। ऐसा ऐसा देखो क्या करना है, हीटिंग पर पानी निकालना है, कैसे, यहां से H उठा लो, यहां से OH उठा लो, तो एनहाइड्राइड बन जाएगा ऐसा। इसका नाम है सक्सीनिक एनहाइड्राइड, सक्सीनिक एसिड है, सक्सीनिक एनहाइड्राइड, ये तो आप जानते ही हो, एसिटिक एसिड बोलते हैं उसको। अगर N तुम्हारा, आगे बढ़ता हूं मैं, अगले पेज पे लिख देता हूं, है ना। अगर N तुम्हारा दो हो गया, तीन चार पांच और बचा है ना, अगर एन तुम्हारा कितने कर लिए थे अपन ने, तीन हो गए थे ना, चार पांच छह। अगर एन चार हुआ, बताओ जरा, नहीं चार थोड़ी था, दो हो गया था ना, हाँ तीन हुआ, अच्छा ये पॉइंट चौथा था। एन अगर तीन हो गया, ऐसा यहां पे तीन कर लो, एन अगर तीन हुआ तो क्या करोगे बताओ, क्या करोगे? ऐसा ऐसा, ठीक है, ऐसा ऐसा, डबल बॉन्ड हो डबल बॉन्ड हो, तीन सी एच टू लग गए, एक दो और तीन, ओ एच ओ एच, यहां से एच यहां से ओ एच, वाटर निकाल दोगे तो कैसा दिखेगा? ऐसा ऐसा ऐसा, डबल बॉन्ड हो, ऐसा डबल बॉन्ड हो, ओ और ओ, ऐसा दिखेगा, ठीक है। अगर तुम्हारे पास पांचवा आया, एन अगर चार ले लूं, ध्यान से देखना, चार कैसे, ऐसा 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 ऐसा, देखो एक दो तीन चार हो गए, double bond O double bond O, O H और ओ एच, ऐसा दिखेगा। अब देखो वाटर निकालना है भाई, एन इक्वल टू चार और पांच में क्या है, वाटर और सीओ टू, वाटर निकालना है और सीओ टू उड़ानी है, ठीक। तो ये वाला कार्बन इससे जोड़ देना, इस वाले से, ये तो सीओ टू में चला गया, तो एक दो तीन चार पांच की रिंग बन जाएगी। तो ऑन हीटिंग साइक्लोपेंटेनॉन, और अगले वाले में भी तो सेम ऐसी होना है, तो उसमें एक कार्बन और बढ़ गया तो साइक्लोहेक्सेनॉन बन जाएगा, है ना। तो अगला वाला मैं डायरेक्ट लिख देता हूं, एन अगर पांच ले लिया तुमने, ठीक है, तो सी एच टू पांच ले लोगे और सीओ टू वाटर हटाओगे तो रिंग बन जाएगी, ठीक है। आपने क्या करा, एच और ओ एच उड़ा दिया और सीओ टू उड़ा दिया, तो रिंग बन गई है छह की। तो हीटिंग पर छह की रिंग बनेगी साइक्लोहेक्सेनॉन, बड़ा सिंपल है, ठीक है। तो ये याद कर लो कि काम हो जाएगा। चलें आगे, चलो भाई अगला, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर तुम्हारा ट्रांस में सीओएच हुआ, अब देखो जरा ये दो वाला केस जैसा है, कैसे भाई, इस कार्बन पे सीओएच लगा है यहां पे और इस कार्बन पे सीओएच लगा है, मतलब ये तो वैसे ही हो गया ना, दो कार्बन बीच में सक्सिनिक एसिड जैसा। देखो सक्सिनिक एसिड कहां गया, एन इक्वल टू दो वाला देख लो ना, ये इस जैसा हो गया, बस तुम्हारा वहां यहां डबल बॉन्ड था। अब मेरी बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, यहां जब रिंग बन रही है, रिंग बन रही है ना, इसमें एनहाइड्राइड जो फॉर्मेशन हो रहा है वो तो तभी होगा ना जब सीओएच सेम साइड होंगे। अगर सीओएच तुम्हारा अपोजिट साइड है तो रिंग फॉर्मेशन थोड़ी होगी, यहां से एच यहां से एच कैसे निकालोगे, रिंग कैसे बनाओगे अपोजिट में, इसका मतलब ये रिएक्शन नहीं करेगा। लेकिन अगर मैंने, इसका नाम क्या, फ्यूमेरिक एसिड, इसका नाम है फ्यूमेरिक एसिड, ये डबल बॉन्ड है बीच में तो फ्री रोटेशन होता नहीं है, तो ये ट्रांसफॉर्म है। अगर मैंने यहां मैलिक एसिड ले लिया तो बिल्कुल रिंग बनाओ, कोई दिक्कत नहीं, कोई मना नहीं करेगा, सब हाँ बोलेंगे, हाँ बनाएंगे रिंग। देखो अगर तुमने मैलिक एसिड ले लिया, अगर मैलिक एसिड ये सिस वाला होता है तो यहां से एच और यहां से एच उड़ा देना, कोई मना नहीं करेगा, ठीक है, तो आपका ऐसा बनेगा, कोई दिक्कत नहीं। देखो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार कार्बन यहां बन जाएगा। क्यों? सेम साइड लगे हैं बेटा, यहां क्या लगे? सेम साइड लगे हैं, जबकि यहां क्या लगे? अपोजिट लगे हैं, ठीक है, ऐसा होता है। आगे बढ़ते हैं। Beta gamma unsaturated carboxylic acid भी हीटिंग पर CO2 निकालते हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको यहां से, मतलब जेईई मेन के लिए तो नहीं, एडवांस के लिए इंपॉर्टेंट है, आपको यहां से CO2 direct नहीं उड़ानी। ध्यान से देखना जरा क्या करना है, मैं आपको ट्रिक बता देता हूं इसकी। आपको ये CO2 तो उड़ाना ही है, CO2 उड़ाना है, इस बॉन्ड को यहां शिफ्ट करना है और ये H यहां देना है। तो क्या दिखेगा? R C H two fourteen single C H double bond C H two, ऐसा बनेगा ये, ऐसा बनेगा। अब ऐसा कैसे हो गया ये, डायरेक्ट CO2 क्यों नहीं निकल रही? मैकेनिज्म से चलना पड़ेगा, ध्यान से देखना, मैं आपको इसकी मैकेनिज्म बता रहा हूं, ठीक। यहीं पे बता दूं क्या, थोड़ा सा जगह एक्स्ट्रा पेज ऐड नहीं होगा, यहीं बता देता हूं तो आपको समझ में आ जाएगा। देखना जरा ध्यान से, इसको थोड़ा सा लिटिल ऊपर ले लेते हैं। ये वाला एच मैं यहां शिफ्ट करा रहा हूं, है ना। बात को समझना जरा, इसकी मैकेनिज्म लिख के बता रहा हूं मैं कैसे। R C H double bond C H single bond C H two, ठीक है, ये हो गया, और सी ओ एच है, C double bond O C double bond O O H, ऐसा दिखेगा। अब देखना जरा मैकेनिज्म में कैसे मैं मूव करा रहा हूं इनको, बात देखना यहां पे, ये बॉन्ड यहां शिफ्ट होगा, ये बॉन्ड यहां शिफ्ट होगा और ये बॉन्ड यहां शिफ्ट होगा, ऐसा होता है मैकेनिज्म, है ना। तो हो क्या रहा है यहां पर, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा कार्बन है, ये बीटा कार्बन है और ये गामा कार्बन है, यही है ना। तो इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा है, ये बीटा है और ये गामा है, यही लिख दिया मैंने, ये अल्फा ये बीटा ये गामा। तो क्या हो रहा है, बॉन्ड जब शिफ्टिंग करा दोगे, बॉन्ड फॉर्मेशन और बॉन्ड ब्रेकिंग हो जाएगी ट्रांजिशन स्टेट के थ्रू, ठीक है। ट्रांजिशन स्टेट तो बना ही लोगे, bond breaking bond formation dash dash वाली, वो बार बार नहीं बना रहे। मैं बॉन्ड फॉर्मेशन बॉन्ड ब्रेकिंग के बाद का लिख रहा हूं। आर सी एच, यहां बॉन्ड आ जाएगा H, single bond C H, double bond C H two, और क्या दिखेगा, O double C double.
O, ऐसा दिखेगा। देखना जरा ध्यान से, ये CO2 निकल गया, निकल गया, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो गया और ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो गया, मतलब अल्फा बीटा पर डबल आ गया। देखो जरा, ये अल्फा था, ये बीटा था, ये गामा था, तो बीटा गामा पर डबल था, वो अल्फा बीटा पर डबल आ गया, मतलब आपको बीटा गामा का डबल अल्फा बीटा पर शिफ्ट कर देना, बस ये ध्यान रखना है ना। तो बीटा गामा का डबल अल्फा बीटा पे शिफ्ट करना है, ठीक, ध्यान से देखना आप। इस वाले में करके बताओ, पहले मैं अल्फा बीटा गामा लिख लूँ, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा, ये बीटा, ये गामा, ठीक है। CO2 तो आप उड़ा दो, बहुत अच्छी बात है, और बीटा गामा का डबल अल्फा बीटा पे शिफ्ट कर दो, एच इसको दे देना, ठीक है। तो कैसा दिखेगा, C H three C H two single bond C H double bond C H two. देखो जरा वन ब्यूटीन बनेगा। अगर किसी को इसकी मैकेनिज्म का थोड़ा सा भी आइडिया नहीं है, गलत करके आ जाएगा वहाँ पे, वो टू ब्यूटीन बना देगा, जबकि बनेगा क्या, वन ब्यूटीन। समझना बात को, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। हाइड्रोक्सी एसिड की हीटिंग देख लो, बड़ी आसान है। अलग अलग हाइड्रोक्सी एसिड हम पढ़ेंगे, जैसे पहला बता रहा हूँ मैं, alpha hydroxy acid, alpha hydroxy acid, alpha hydroxy acid अगर हुआ तो अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड कैसा दिखता है, देखो अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड दिखता है R C H O H C O H. इसकी तुम्हें क्या करानी है, हीटिंग करानी है, ठीक है। इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा पर ओ एच लगा तो अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड। जब कभी भी अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड होते हैं तो इसके दो मोल लेते हैं, ध्यान से देखना जरा, मैं ऐसे दिखा रहा हूँ, R C H O H C double bond O O H, ऐसा हुआ। दूसरा मोल पलट के लिख दो, कैसे, C H C double bond O O H, दूसरा मोल पलट के लिख दो ओ एच, और यहाँ क्या आर। अब क्या करने का, पानी निकालने का, क्या करने का, पानी निकालने का। ये एच और ये ओ एच, ये ओ एच और ये एच, देखो एसिड से ओ एच, एल्कोहल से एच, खत्म कहानी। देखो तो आप क्या करोगे, ये जब बनाओगे आप यहाँ पर, इधर बना देता हूँ मैं, है ना, इसके दो मोल यूज करे थे, ये तरीके से करेंगे, है ना। क्या आएगा, आर, देखना जरा, आर कार्बन है, फिर ऊपर ओ है, फिर सी है, डबल बॉन्ड ओ है, फिर कार्बन है, फिर सी डबल बॉन्ड ओ है, फिर यहाँ पर ओ है, और ध्यान से देखना यहाँ कार्बन है, ओ है और यहाँ आर है, ऐसा दिखेगा। समझ लो जरा बात को। इसका नाम है बेटा लैक्टाइड। क्या नाम है, लैक्टाइड नाम है, ठीक है। साइक्लिक डाइएस्टर बोल सकते हो आप इसको ना, लैक्टाइड होता है, समझ गए, ऐसे लिखना है। अगर मैंने, अगर मैंने अल्फा की जगह बीटा ले लिया तो क्या होने वाला, देखो समझ गए अल्फा में क्या करना, दो मोल लिख के करना है। अगर मैंने यहाँ अल्फा की जगह सेकंड नंबर पे बीटा हाइड्रोक्सी एसिड ले लिया, जैसे सी आर ले लेते हैं ना, सी एच थ्री नहीं, R, R C H O H C H two C O O H ऐसा ले लिया, तो beta hydroxy acid on heating water remove कर देते हैं। मतलब हीटिंग पर आपको पानी निकालना है। कैसे? इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा है, ये बीटा है, अल्फा से एच बीटा से ओ एच निकाल देना, ठीक है। यहाँ का एच लिख रहा हूँ और ये यहाँ से एच ओ एच निकाल देना, बस खत्म कहानी। देखो क्या बन जाएगा, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड। क्या बन गया बेटा? अल्फा ये है, बीटा ये है, alpha beta unsaturated acid, unsaturated क्या आया? एसिड आया। कितना आसान है। तो अगर अल्फा बीटा बना तो वाटर निकालना है, खत्म। मतलब बीटा हाइड्रोक्सी हुआ तो वाटर निकालना है। अगला देखो, तीसरा देखना, अगर मैं थर्ड ले लूँ गामा हाइड्रोक्सी तो उसमें साइक्लाइजेशन हो जाता है। देखो जरा, देखो जरा, देखो जरा, थर्ड वाला कौन सा? गामा हाइड्रोक्सी। ध्यान से देखना गामा हाइड्रोक्सी कैसा, R C H O H C H two C H two C O H. इसकी अगर मैं हीटिंग करा दूँ, ध्यान से देखिएगा, तो मैं कैसे लिख रहा हूँ, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा, ये बीटा, ये गामा, गामा हाइड्रोक्सी, तो क्या करो, यहाँ से एच और यहाँ से OH, एसिड से OH, अल्कोहल से एस्टरीफिकेशन साइकिल बना दो बस। कैसे? एक दो तीन चार पाँच की साइकिल हो गई, जिसमें डबल बॉन्ड हो, एक दो तीन चार पाँच में ऑक्सीजन होगा, ऐसा हो गया देखो, ठीक है, इस तरीके से। और जिस ऑक्सीजन पर कार्बन है वहीं पर आर आएगा, जिस ऑक्सीजन पे कार्बन है वहीं पर आर आएगा। ऐसा चेक कर लेते हैं जरा, क्रॉस चेक कर लेते हैं। ये अल्फा, ये बीटा, ये गामा, इसको बोलते हैं gamma lactone. Cyclic esters are known as lactones, ठीक है, तो गामा लैक्टोन्स होते हैं ये, ठीक, साइक्लिक एस्टर को लैक्टोन बोलते हैं। अगर मैं इसी में डेल्टा कर देता, बस सिंपल ऐसा ही है देखो, अगर मैं इसी में डेल्टा, तो एक लास्ट डेल्टा और देख लो, अगर मैं यहाँ पर डेल्टा कर देता गामा की जगह क्या कर देता डेल्टा, तो आप पता क्या करते, बस यहाँ पर ऐसा कर देते, एक दो और एक और बढ़ा दो बस ये, तो अल्फा बीटा गामा डेल्टा खत्म। तो यहाँ क्या कर दिया डेल्टा, कौन सा है ये चौथा, हीटिंग कराई, बस यहाँ पर, यहाँ पर ऐसा आ जाता और ये गामा ना होके अब ये डेल्टा बन जाता, गामा ये डेल्टा, तो इसका नाम क्या हो जाता है डेल्टा लैक्टोन्स, खत्म, ठीक है। तो अल्फा हाइड्रोक्सी से लैक्टाइड, बीटा से अनसैचुरेटेड एसिड, गामा और डेल्टा से लैक्टोन्स बनते हैं, ठीक है, ध्यान रखना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये वाला हीटिंग इफेक्ट क्या है, अमीनो एसिड के लिए भी सेम ऐसा ही है, बस यहाँ OH की जगह NH2 लगाना होगा आपको बस, ठीक है। अगर मैं हर जगह पर OH हटाकर NH2 लगा देंगे, रिएक्शन सेम पैटर्न पर होगी, ठीक, अमीनो एसिड बोलते हैं उनको।
चलो भाई कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं फिर अपन फटाफट से। कितनी प्रैक्टिस है? अरे बहुत सही, जमा जम मजा आ जाएगा। प्रैक्टिस तो अपन खूब ढेर सारी कर लेते हैं। हम्म, हीटिंग इफेक्ट सब खत्म, इधर आ जाओ फटाफट से कन्वर्जेंस बताएँगे, बोलो जरा। प्रैक्टिस कर लेते हैं, पॉज करो, ट्राई करो, फिर वापस आके चेक कर लेना, साथ साथ करते जाओ मेरे, है ना। देखो ये है कार्बन वन डिग्री अल्कोहल, इससे तुम्हें एसिड बनाना है। वन डिग्री अल्कोहल से एसिड कैसे बनता है? C R O three H two S O four, Jones reagent है ना, जो एनसीईआरटी वाला जोन्स रिएजेंट है वही, ठीक है। ऐसा क्यों वन डिग्री अल्कोहल से एसिड बनता है ना सीधे, इससे तुम्हें ये कन्वर्ट करना है। क्या करो, इससे तुम्हें ये बनाना है तो कैसे बनेगा? अच्छा यहाँ पर बी आर नहीं, यहाँ एनओ टू आएगा, क्वेश्चन तो सही कर लो पहले ऐसा। इससे तुम्हें ये बनाना है, ठीक है, क्वेश्चन करेक्शन है, एनओ टू है। मैं इसका बनाऊँगा बेटा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। क्यों? मुझे यहाँ पर कार्बन लाना है तो मैं एमजी ड्राई ईथर डालूँगा तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बनेगा, और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के बाद आपको मजा आ जाएगा। देखो ये क्या बना बेटा, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बना माइनस एमजीबीआर। अब ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट सीओ टू से रिएक्शन करा दो इसकी, सीओ टू और फिर पानी डाल देना। देखो तो क्या होता है, सीओ टू में पानी डाल दो उसके बाद तो ये जो कार्बन है यहीं पर क्या जुड़ जाता है, सीओ टू का सीओएच जुड़ जाएगा, यही बन जाएगा, है ना। अगला देखो, इससे तुम्हें एडिपिक एसिड बनाना है। एडिपिक एसिड अभी अपन ने सीखा क्या होता है, C H two double bond, sorry C H two चार, सी डबल बॉन्ड ओ एच और सी ओ एच, ऐसा दिखेगा। मतलब तुम्हें पता क्या करना है, इस बॉन्ड को ब्रेक करके इस और इस कार्बन पे एसिड लाना है, बाकी ये चार कार्बन तो सी एच टू ऑलरेडी है। मतलब ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस, कौन सा ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस या हॉट के एम एन ओ फोर या एसिडिफाइड के एम एन ओ फोर, ये सब ले सकते हो आप यहां पर, है ना। अगला देखो, बेंजीन से सी ओ ओ सी एच थ्री बनाना है, मतलब बेंजीन में कुछ ऐसा करें कि पहले एसिड बन जाए और एसिड से हम एस्टर बनाना जानते हैं, ठीक है, ऐसा सोच लेते हैं। तो इससे एसिड कैसे बने, C H three C L anhydrous A L C L three, anhydrous A L C L three, तो ये क्या बना लेगा, टॉलविन बना लेगा। और टॉलविन से, टॉलविन से आप क्या कर दो, ये अभी डायरेक्ट नहीं बनेगा, टॉलविन का आप कर दो K M N O four K O H के साथ हीट कर दो और फिर उसको एसिडिफाई कर देना, ठीक। तो ये क्या बना लेगा, बेंजोइक एसिड। अब बेंजोइक एसिड का एस्टेरिफिकेशन कर दो मीथेनॉल के साथ, तो ये बन जाएगा, सही है ना। एसिड में अल्कोहल डाला, एस्टर बन गया, यहां से OH, यहां से H, समझे। तो इस तरीके से आपको सोचना है, सोचते जाओ। अगला पॉज, ट्राई, वापस आओगे हम यहीं मिलेंगे सवाल सॉल्व करते हुए। देखो बेंजीन से फिनाइल एसिटिक एसिड चाहिए, मतलब पीएच, फिनाइल एसिटिक एसिड मतलब पीएच C H two C O H, ऐसा चाहिए। अब क्या करना चाहिए हमें, सोचो। एक काम करता हूं, इसको पहले मैं एक कार्बन तो बढ़ा लूं इसमें, है ना। तो इसका मैं C H three C L anhydrous C L C L three करा देता हूँ, ठीक है। तो क्या बन जाएगा, P H C S three, सही है, टॉलुइन बन जाएगा, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन। इसके बाद मैं इसका करा दूँ एनबीएस, तो बनेगा P H C H two B R. अब बी आर हटा के कार्बन बढ़ाना है तो साइनाइड लगा दो यहाँ। साइनाइड कैसे लगेगा बेटा, केसीएन से, तो दिखेगा P H C H two B R हटा के क्या आ गया, सी एन, और साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से एसिड बनेगा। साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से क्या बनता है, एसिड बनता है। इस तरीके से सोचना आपको रिएक्शंस। अगला देखो, पी एच बी आर से वन फिनाइल इथेनॉल, मतलब P H, P H C H O H C H three, सही है ना, वन फिनाइल इथेनॉल, वन पर फिनाइल भी है और उस पर ऑल भी है, ठीक है, ऐसा दिखना चाहिए, ठीक। चलो क्या करना चाहिए, बहुत आसान है, इसका ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बना लो, एमजी ड्राई ईथर, ठीक है, तो क्या दिखेगा, पीएच माइनस एमजीबीआर, और इसकी रिएक्शन C H three C H O से करा दो। देखो C H three C H O से कराओगे, ये पीएच इस कार्बन पर अटैक कर देगा और बाद में पानी डाल देना, ठीक है, इस कार्बन पर अटैक कर देगा तो C H three C H ये वाला पूरा इससे जुड़ जाएगा, ठीक, ऐसे सोचना है आपको। चलें आगे, अगला देखो जरा, एक ही स्टेप में ये कन्वर्जन करना है, ये आपने बता दिया मजा आ जाएगा, बहुत बेहतरीन कन्वर्जन है ये, अगर आपने ये बता दिया ना मतलब मजा आ जाएगा। जरा पॉज करो, टिराई करो, पॉज करो, टिराई करो और वापस बताओ क्या आएगा, ठीक। चलो मैं शुरू कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। मैं इसमें डाल दूँ हॉट एच एन ओ थ्री या कॉन्सेंट्रेटेड H N O three, hot या कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री, क्यों? पहले लगेगा तुम्हारा पॉपऑप्स रूल, ये भी तो पॉपऑप्स रूल लगाता है भाई, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, K M N O four, K two C R two seven, H N O three सब लगाते हैं। तो पहले लगेगा पॉपऑप्स रूल, डाई carboxylic acid बनेगा और फिर उसके बाद हीटिंग हो जाएगी डाई कार्बोक्सिलिक की। बहुत बढ़िया, देखो पहले मैं इसका क्या करूँ, इनॉल बना लेता हूँ। तो मैंने इसका बेटा इनॉल बना लिया, यहाँ एच लिख सकता हूँ इस जगह, है ना, यहाँ क्या आएगा ओ एच। अब तुम इसको ब्रेक कर दो, ये बॉन्ड तोड़ा ओ और ओ से, सी एच बॉन्ड के बीच में ओ लगा दिया, तो ये कैसा दिखेगा आपको, ये दिखेगा इस कार्बन का सी ओ एच और इस कार्बन का सी ओ एच और एक दो तीन चार, एडिपिक एसिड बन गया। क्या बन गया, एडिपिक एसिड। और एडिपिक एसिड की हीटिंग पर, एडिपिक एसिड की हीटिंग पर यह बन जाएगा। और ये एक साथ ही काम होगा एक ही स्टेप में। क्यों, hot K M N O four, hot H N O three है ना, हॉट एच एन ओ थ्री है, ध्यान रखना, हॉट एच एन ओ थ्री। तो क्या होगा, इसके बाद ये होकर ये बन जाएगा। तो एक ही स्टेप में आपको ये बनाना है, ठीक। अब इसका फर्दर अगर लिखा हो तो ही कराना, ऐसा नहीं कि इसको कंटिन्यू करके ऐसे कराते ही जा रहे हो, एक्सेस में नहीं है। हॉट एच एन ओ थ्री आपने कराया, ये हो गया खत्म। अब इसके बाद इसका कुछ कराना तो अगली रिएक्शन लो, तो वन स्टेप बोलते हैं। तो ये, ये अलग-अलग स्टेप में काउंट नहीं होते, इसी में ही काउंट हो जाते हैं ये, ठीक है। चलो भाई अगला अच्छा सवाल था ये।
करोगे ट्राई? पॉज करो, ट्राई करो। KMnO4 KOH क्या करता है ये? हीटिंग पर इसको कन्वर्ट कर देता है किसमें? PHCOOK में, और फिर आप इसको हाइड्रोलाइज करा के H plus दिलवा देते हो COH। पहले बेस बनता है, सॉरी सॉल्ट बनता है और फिर एसिड बनता है। यहां देखो SOCl2 भले ही एक्सेस में ना लिखा हो, जितने OH हैं वो सारे के सारे रिप्लेस कर देते हैं, ऑलरेडी एक्सेस में मान के चलते हैं अपन, है ना। तो COCl, COCl, भाई OH हटा के Cl लगाना है ना। अगला देखना जरा, इसका हाइड्रोलिसिस कराना है, ध्यान से देखना जरा, और हीटिंग भी करानी है। इस टाइप के क्वेश्चन बड़े मस्त होते हैं। देखो ये एस्टर है, एस्टर का हाइड्रोलिसिस होता है तो इधर H इधर OH, ये एस्टर है, इसका हाइड्रोलिसिस होता है तो इधर H इधर OH, और ये है तुम्हारा कीटल, कीटल का भी तो हाइड्रोलिसिस होता है एसिडिक मीडियम में, इधर H और इस कार्बन पर OH, और ये भी टूटेगा, इधर H और इस कार्बन पर OH, तो इस पर दो OH आ गए, वाटर निकाल दोगे क्या बन जाएगा, ऐसा दिखेगा कीटोन इस वाले पर, और इधर और इधर दोनों जगह क्या आएगा, COOH। अब ध्यान से देखना जरा, अब हीटिंग भी तो साथ में है, तो तुम क्या करोगे, CO2 निकाल दोगे, ठीक। तो कैसा दिखेगा, ऐसा। क्यों, बीटा कीटो एसिड है ना ये भाई बेटा, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा, ये beta, beta keto acid CO टूट जाएगी। अभी भी बीटा कीटो एसिड है तो इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, अब भी CO2 उड़ा दो तो फाइनल आंसर जो आप दोगे वो आपका आंसर आएगा बेटा ये। ध्यान से सुन लो, हाइड्रोलाइज कराया, पहले ऐसा दिखेगा, लोग यहीं छोड़ देते हैं, नहीं छोड़ना, क्यों, हीटिंग है, कौन सी, बीटा कीटो एसिड, CO2 उड़ाया, ये नहीं आया, ये अगेन बीटा कीटो एसिड बन गया, फाइनल आंसर वो आएगा, ठीक है। तो ये है आपका फाइनल आंसर, बहुत बेहतरीन सवाल है ये, ठीक। अगला बताना, बताओ जरा, साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से क्या बनता है, एसिड बनता है, तो साइनाइड कन्वर्ट हो जाएंगे बेटा किसमें, एसिड में कन्वर्ट हो जाएंगे, और हीटिंग साथ में है तो यहां नहीं छोड़ना, इसको फर्दर आप क्या कराओगे, एक ही कार्बन पर दो COH, तो मेलोनिक एसिड जैसा हो गया ना ये, एक ही कार्बन पर दो COH होते हैं तो हम CO2 उड़ा देते हैं, ठीक। तो कैसा दिखेगा आपको, ऐसा भाई, एक ही कार्बन पे दो COH है ना, मेलोनिक एसिड जैसा हो गया ना, जिसमें एन इक्वल टू वन होता था, CO2 उड़ा देना, फाइनल आंसर ये आएगा, समझे। चलो भाई अगला सवाल बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ध्यान समझना, स्टीरियोकेमिस्ट्री से रिलेटेड है। इसमें आपसे पूछते हैं नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स, ठीक है, नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स, और इसमें भी आपसे पूछते हैं नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स, तो ध्यान से देखना जरा।
कैसे आप आंसर करोगे, ध्यान से समझना जरा, है ना। अगर मैं यहाँ से ये कार्बन है एक, ठीक है, एक कार्बन पर दो सीओएच होते तो CO2 निकलती थी ना, तो पक्का है, ठीक है। तो CO2 इसमें भी निकलनी है और यहाँ भी एक ही कार्बन पे दो सीओएच है तो CO2 इसमें भी निकलनी है, ठीक। इधर ये लगे हुए हैं ट्रांस में, इधर लगे सिस में, ठीक है, ये ट्रांस में लगे हैं, तो चाहे तुम ये वाला CO2 उड़ाओ या ये वाला उड़ाओ, बात बराबर है। कैसे, मैं दोनों उड़ा के दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखना। अगर मैं आपको ऐसे दिखाता हूँ, हम्म, थोड़ा टेढ़ा बनाना पड़ेगा, अच्छा लगेगा। अगर मैं आपको ऐसे दिखाता हूँ, ध्यान से देखना, अगर मैंने ये ऊपर वाला CO2 उड़ाया तो H COH, ठीक है, इधर और इधर क्या है, एम ई एच, और इधर क्या है, एच एम ई। ये मैंने क्या करा, जब ऊपर वाला उड़ाया। अगर मैं नीचे वाला CO2 उड़ाता हूँ तो कैसा दिखेगा, देखो, अगर मैं नीचे वाला CO2 उड़ाता हूँ तो ऐसा दिखेगा, M E H H M E, ऊपर क्या आएगा, सीओएच और नीचे एच। ध्यान से समझना, अगर मैं नीचे वाला उड़ाता हूँ तो ऐसे। अब बेटा ये दोनों सेम है, कैसे सेम बोल रहा हूँ मैं, ध्यान से सुनना, ये दोनों मैं क्यों सेम बोल रहा हूँ, एम ई और सीओएच ये सेम साइड है और एक एम ई अपोजिट है, ठीक है। M E COH same side नीचे लगे हैं और ये एम ई ऊपर लगा है, ठीक है। अब देखो जरा, M E COH same side है, ऊपर लगे हैं और एक एम ई नीचे है, मतलब ये डाउन में लगा है, ये डाउन में लगा है, ये अप लगा है, ये अप लगा है, ये अप लगा है, ये डाउन लगा है। मतलब स्ट्रक्चर को ऊपर से देखो या नीचे से देखो सेम ही होता है ना, मतलब ये दोनों सेम ही बात है। तो ये और ये सेम है, this and this are same structure, are identical. तो ये आइडेंटिकल है, इसका मतलब नंबर ऑफ प्रोडक्ट इसमें वन आएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। यहाँ आ जाओ जरा, ध्यान से सुनना। अगर मैंने यहाँ पर ये वाला CO2 उड़ाया तो कैसा दिखेगा, ध्यान से देखना। अब ये एम ई एम ई सिस में लगे हैं ना, M E M E up up लगे हैं। अगर मैंने ऊपर वाला उड़ाया तो तुम्हें ऐसा दिखेगा ये, ठीक। अगर मैंने नीचे वाला उड़ाया, ये वाला उड़ाया तो कैसा दिखेगा। अगर मैंने बेटा नीचे वाला उड़ाया तो M E H, M E H ये तो फिक्स है, नीचे वाला उड़ाया तो ऊपर क्या है, सी ओ एच, ये एच। अब ध्यान से देखना जरा, ध्यान से समझना। यहाँ पर एम ई एम ई ऊपर और सीओएच नीचे, ठीक है। ये क्या है? अप, ये अप और ये क्या है? डाउन। यहां क्या है? एम ई एम ई ऊपर, अप अप और ये भी अप आ गया। देखो ध्यान से देखना, दो अप एक डाउन और यहां तीनों अप, तो अलग अलग स्ट्रक्चर हो गए ना ये। तो this and this are different, ठीक है, ये दोनों क्या हैं? डिफरेंट हैं। आप डाइस्टीरियोमर बोल सकते हो इनको, है ना। तो आपका नंबर ऑफ प्रोडक्ट दो आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत मजेदार सवाल है। देखने में ऐसा लगता है कि आंसर दोनों का सेम आना चाहिए, लेकिन अलग अलग होता है। अगर ये एम ई एम ई ट्रांस में लगे हैं तो, तो एक आएगा, एम ई एम ई सिस लगे तो दो आ जाता है। देखो आप आपके सामने लिखा है, सीओएच नीचे है, बाकी ये दोनों ऊपर है, यहां दोनों ऊपर, ये भी ऊपर आ गया। इधर क्या है? एम ई ऊपर, सीओएच नीचे, एम ई नीचे, ठीक है, अप डाउन डाउन, ये क्या है? डाउन अप अप, सेम ही है दोनों, है ना। आप इसको घुमा के भी लिख के देख सकते हो, इसको घुमा दो 180 डिग्री, यही बन जाएगा, आइडेंटिकल होते हैं। बहुत बढ़िया सवाल ये वाला भी, ध्यान से देखना, इसमें मिक्स कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन होता है ये, ध्यान से देखना, करके बता रहा हूं मैं। पहले आप ट्राई करो, पहले इसमें आयोडोफॉर्म लगा रहा हूं मैं। आयोडोफॉर्म कैसे लगाते हो? ये वाला इधर से पहले सी I three बनेगा ये, और सी I three बनने के बाद ये हाइड्रोलाइज हो जाएगा, यहां एच आ जाएगा और यहां पर ओ के आ जाएगा, ठीक है, इस कार्बन पर। तो येलो पीपीटी तो तुम्हारा सी एच आई थ्री बन चुका है। सॉल्ट क्या बनेगा यहां पर देखना, ये जो सॉल्ट बनेगा वो ये बनेगा। अब कई लोग क्या है यहां पर रिएक्शन को छोड़ देते हैं, छोड़ना नहीं है। क्या? H plus के साथ हीटिंग, तो पहले इसका H plus मिलेगा और फिर हीट करा दोगे, तो पहले इसको H plus मिलेगा तो COH आ जाएगा और फिर आप हीटिंग करा दोगे तो ये CO2 उड़ा देना, मतलब साइक्लोहेक्सेनॉन आ जाएगा। और साइक्लोहेक्सेनॉन डाइल्यूट NaOH के साथ हीटिंग, एल्डोल कंडेंसेशन। तो इसके दो मोल ले लेना, किसके? इसके। तो इसके दो मोल कैसे लिखोगे? ठीक है, एक मोल को तो ऐसे लिख लो और दूसरा मोल कैसा लिखते हो आप? सी डबल बॉन्ड के फॉर्म में। क्या निकाल दोगे? पानी। क्या सर? पानी। यहां से पानी निकाल दो, आंसर आ गया। देखो तो यहां डबल बॉन्ड हो, यहां डबल बॉन्ड, ऐसा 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 ऐसा, देखो सिंपल है, जानते हो आप। अगला सवाल देखो बहुत आसान है, देखना जरा ध्यान से। एक ही कार्बन पर दो C O H C O two निकल जाता, मेलोनिक एसिड जैसा केस। एक ही कार्बन पर दो C O H C O two निकाल देना, ठीक। तो सी ओ टू निकालोगे तो तुम्हें ऐसा दिखेगा, कैसा दिखेगा? ऐसा डबल बॉन्ड हो, यहां सी ओ एच, ठीक, यहां सी ओ एच एक बचेगा और यहां सी ओ एच। अब कई लोग यहां छोड़ देते हैं, यहां नहीं छोड़ना। ऊपर देखो बीटा कीटो एसिड बन गया भाई, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा ये बीटा, तो बीटा कीटो एसिड में ये भी उड़ेगा और ये भी उड़ेगा, तो क्या आ जाएगा आपका? ये आ जाएगा। तो फाइनल आंसर आपको क्या देना है? ये देना है, ठीक है। फाइनल आंसर आपको ये देना है, यहां कहीं भी नहीं छोड़ना, फाइनल आंसर वो आएगा, ठीक है।
चलो भाई अगला मैंने बताया था आपको, अगर हॉट KMnO4 है तो जो एक्टिवेटेड रिंग है वो पूरी की पूरी ऑक्सीडाइज हो जाएगी, ठीक है। तो ये क्या है, प्लस एम, ये क्या है आपका, ये क्या है आपका प्लस एम, ठीक है, ये क्या है माइनस एम। अगर प्लस एम है तो ये पूरी की पूरी रिंग ऑक्सीडाइज, कनेक्टिविटी कहां से, इन दो कार्बन से है, तो ये दो कार्बन क्या बन जाएंगे आपके सीओएच, तो यहां क्या लगाओगे सीओएच ऐसा, तो इसका आंसर ये आ गया। अब ये माइनस एम है तो ये मोर एक्टिवेटेड है, दो कार्बन से कनेक्टिविटी, तो NO2 के साथ क्या आ जाएगा यहां पर, सीओएच यहां जाएगा, ठीक है, NO2 के साथ, सही है। ये नहीं छेड़ना, ये छेड़ना है बस, ठीक। जिसका मुझे था इंतजार, जिसके लिए दिल था बेकरार। चलो भाई शुरू करो, आराम से पॉज कर लो, बढ़िया तरीके से पॉज करके सारे सवाल अच्छे से करो और वापस आना तो हम यहीं मिलेंगे और हम यहां से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। पॉज करो जरा, कर लो भाई, क्वेश्चन देख रहे हो एकदम झमाझम। कहां तक पहुंच गए आज, टी तक मामला पहुंच गया, A B C D Q R S T, जल्दी ही हम जेड तक पहुंचेंगे, है ना। चलो बताना जरा फटाफट से, कर रही है ट्राई? चलो मैं स्टार्ट कर रहा हूं। ईथेन क्या होता है, C S three C S three, ठीक है, ये सी एस थ्री, ये C S three. B R two sunlight क्या करता है बेटा, बी are to sunlight, यहां कहीं से भी एच हटा के क्या लगा दो, बी आर, तो ब्रोमो ईथेन बना। केसीएन क्या करता है बेटा, एस एन टू रिएक्शन करता है, क्या करता है, एस एन टू रिएक्शन करता है, ठीक। हम्म, क्या करता है, एस एन टू रिएक्शन करता है। सी एन आएगा, बी आर हटेगा, तो बी क्या बन जाएगा ऐसा, सी एन आएगा, बी आर हट गया। साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से एसिड बनता है, साइनाइड के हाइड्रोलिसिस से एसिड बनता है, तो यहां सी एन की जगह क्या आ गया, सी ओ ओ एच, और C O H red phosphorus B R two, याद करो जरा, red phosphorus B R two H V Z reaction, भले ही पानी ना लिखा हो आप समझ जाना, एसिड दिया है, अल्फा कार्बन है, अल्फा एच है, रेड फॉस्फोरस बी आर टू, ठीक है। तो कंडीशन ही यही है किसकी, एच वी जेड की, क्या होना चाहिए, अल्फा एच होना चाहिए, तभी तो एच हटा के आप बी आर लगाओगे। देखो एच वी जेड में कहां एच वी जेड अपना, हेल वोलार्ड जेलेंस्काई रिएक्शन काफी पीछे है, हेल वोलार्ड जेलेंस्काई रिएक्शन कंडीशन वहां हमने नहीं लिखी, लिख लो यहां पे। अच्छा मैंने एरो लगा दिया था, यहां पर कंडीशन यह है अल्फा एच होना चाहिए, ठीक है, अल्फा एच होना चाहिए तभी रिएक्शन होगी, तभी तो एच हटेगा, तभी तो हेलोजन आएगा बेटा। चलो ध्यान से देखना, मामला कहां तक पहुंच गया? यहां तक। अल्कोहलिक KOH क्या करेगा? इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा, ये बीटा, अल्फा से बीआर, बीटा से एच, तो ये बन जाएगा ऐसा। अक्राइलिक एसिड इसका नाम है, ठीक है, ये बन गया। ई हो गया, यहां का बात खत्म हो गई। ध्यान से देखना, आगे बढ़ते हैं। इसकी रिएक्शन P2O5 dehydrating agent, या तो P2O5 या कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 ले सकते हो। तो एसिड के दो मॉलिक्यूल लेकर पानी निकालोगे तो क्या होगा? ET COO double bond O ET, ऐसा दिखेगा। एनहाइड्राइड बन जाता है, दो मॉल लेके पानी निकाल देते हो। C H three minus M G B R तुमने लिया तो सी एच थ्री माइनस इस कार्बन पे अटैक करके साइनाइड के कार्बन पर अटैक करके बना देगा C double bond O C H three. भाई आप इसके बाद हाइड्रोलिसिस भी कराते हो, भले ही ना लिखाओ, कराना है इसको देखकर कि आगे भी रिएक्शन करा रहे हो ना, हाइड्रोलिसिस भी कराना है आपको साथ में, नहीं लिखते लेकिन आपको कराना है। ये बन गया, क्यों? सी एच थ्री माइनस इस कार्बन पे अटैक करके डबल बॉन्ड नाइट्रोजन बनाएगा, हाइड्रोलाइज हो जाएगा, मतलब साइनाइड से सी ओ सी एच थ्री आ जाएगा, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का सी एच थ्री। अब देखो ये बेटा कौन सी रिएक्शन है? एन ए ओ आई वाली, बताओ जरा फटाफट से। अरे हेलोफॉर्म रिएक्शन है बेटा, हेलोफॉर्म, ठीक है। N A O I haloform है, हेलोफॉर्म में के क्या बनेगा आपका? एन ए ओ आई है ना, मतलब आई टू एन ए ओ एच है, तो के क्या आ गया आपका? सी एच आई थ्री, और C H I three silver के साथ एसिटिलीन देता है, ठीक है। अगला सॉल्ट क्या बना? एल। सॉल्ट कितने पार्ट का बनेगा? इतने पार्ट का, तो एक दो तीन प्रोपेनॉइड वाला सॉल्ट बनेगा, ठीक है। तो सॉल्ट बन गया आपका ऐसा ओ एन ए। और सॉल्ट का बेटा इलेक्ट्रोलाइसिस कराते हो, इलेक्ट्रोलाइसिस कराते हो तो ये बॉन्ड तोड़ देना, कौन सा बॉन्ड तोड़ देना? ये वाला बॉन्ड तोड़ देना, इस कार्बन पे रेडिकल और ऐसा ही एक और जुड़ जाएगा, मतलब इथाइल इथाइल रेडिकल क्या बना लेंगे? ब्यूटेन बना लेंगे। क्लोरिनेशन कराओगे, एन क्या बन जाएगा? टू डिग्री पर सीएल लगा दोगे, N S R S N P R P check करके देखा मैंने, टू डिग्री पर लगा दोगे। Friedel Craft alkylation reaction, carbocation बनेगा यहां पर सीएल उड़ा के, यहां पॉजिटिव बनाओगे और कहीं रीअरेंज वगैरह तो हो नहीं रहा, मतलब सीधा आपका ओ क्या आ जाएगा सर? बेंजीन, और उस पर आ जाएगा आपका इस तरीके से ब्यूटाइल, ठीक है, चार कार्बन है, ठीक। अब इस वाली बेंजीन के रिस्पेक्ट में इस अल्फा कार्बन पर एच है, मतलब ये पूरा का पूरा कंपाउंड यहां ऑक्सीडाइज हो जाएगा बेंजोइक एसिड में। तो पी क्या आ गया? बेंजोइक एसिड आ गया। ये क्या आ गया तुम्हारा? बेंजोइक एसिड आ गया, दिख रहा है इतना? ठीक है, इतना तो मैनेज कर लोगे। बेंजोइक एसिड का नाइट्रेशन कराना है तो क्यू क्या आ गया? नाइट्रो बेंजोइक एसिड, कौन सा वाला? मेटा नाइट्रो, क्यों? क्योंकि ये माइनस एम ग्रुप है, तो मेटा नाइट्रो बेंजोइक एसिड, ठीक, सही दिख रहा है। रेड फॉस्फोरस एच आई क्या करेगा? सीओएच को हटाएगा, क्या आ जाएगा? सी एच थ्री, तो आर क्या आ जाएगा तुम्हारा ऐसा, यहां क्या है? एनओ टू, ज्यादा छोटा हो गया, इतना दिख, इतना दिख जाएगा तुम्हें? नहीं, इतना तो ये तो कुछ ज्यादा ही छोटा हो गया, हद से ज्यादा छोटा।
यहां पर मैं इसको ऊपर लिख देता हूं ब्यूटेन को, ऐसा है ये, है ना। आर क्या आ रहा था तुम्हारा? मेटा नाइट्रोबेंजोइक एसिड। अब इतना बड़ा तो ठीक है, NO2, यहां पर COH, ठीक है, सॉरी COH नहीं, क्योंकि ये रेड फॉस्फोरस एच आई ना, CH3 आ जाएगा, तो ये CH3 ऐसा दिखा दो, ठीक है। रेड फॉस्फोरस एच आई क्या करता है? COH को CH3 में कन्वर्ट करता है अल्केन में। ZnHgHCl बताओ, नाइट्रो को रिड्यूस कर देता है किसमें? NH2 में। नाइट्रो को NO2 को रिड्यूस कर देता है किसमें? NH2 में। ऐसा दिखेगा। और कुछ हो रहा है क्या यहां? नहीं हो रहा, सारे हो गए। इधर आ जाओ, PHO माइनस यहां अटैक करेगा, Williamson ether synthesis, O negative इस कार्बन पे अटैक करके Br हटा देगा, तो PHOET आ जाएगा। और PHOET क्या है? मतलब ये आपका ईथर हो गया, ईथर क्या है? Plus M. Br two F E क्या देता है तुम्हें? Br प्लस देगा, एक ऑर्थो और एक para, para major due to steric hindrance, यही होता था। ये क्या आ गया? OET, ठीक है, और यहां पर क्या आ गया? ऑर्थो पर OET, ठीक है, ये मेजर हो जाएगा, ये माइनर है, समझ गए? तो ये कहानी थी, देख लो कोई छूट तो नहीं रहा, सारे हो गए, दिख रहा बढ़िया एकदम झमाझम, मजा आ जाएगा, है ना। टी तक पहुंच गया बेटा, है ना। तो ये कहानी थी, कितनी रिएक्शन कवर हो गई देखो, bromination, SN two reaction, hydrolysis of cyanide, H V Z reaction, E two elimination, ठीक है, dehydration, Grignard reagent, haloform test, Kolbe's, Clemmensen, red phosphorus H I, nitration, side chain oxidation, Friedel Craft alkylation, bromination, कितनी सारी हो गई। विलियमसन ईथर सिंथेसिस, देखो इतनी सारी रिएक्शन अपनी कवर हो गई। जाते जाते बस हम आपको अपने दिल की बात कहना चाहते हैं, जो हम आपसे हमेशा कहने से डरते हैं, लेकिन हम कहते हुए निकलते हैं। देखो थैंक यू सो मच, आप यहां तक आए और आपने बड़ा वाला थैंक यू, ठीक है, आपने हमसे पूरा कार्बोक्सिलिक एसिड एक लेक्चर में पढ़ लिया। आई होप आपको सारी रिएक्शन समझ में आई होंगी, ठीक है। बढ़िया तरीके से रिवीजन करो और रिएजेंट और उसका फंक्शन क्या होता है अब आप याद कर लो, मतलब कर-, अभी तक तो बहुत सारे हो गए होंगे याद, लेकिन अब आगे और भी जो नए नए आ रहे हैं, देखो मैक्सिमम रिएक्शन तुम्हारी अब रिपीट हो रही है, अब कुछ नई नई रिएक्शन आ रही है तो बस उत-, उनको ही ऐड करना है। ऐसा नहीं हर लेक्चर में जो आती जा रही है उसको भी आप वहां लिखे जा रहे हो। लिख रहे हो तो बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं, रिवीजन ही हो रहा है आपका, मैं भी तो रिवीजन ही करा रहा हूं, लेकिन आप उस कॉपी में सिर्फ वही लिखो जो आपने पहले नहीं पढ़ी है। ये लेक्चर तो पूरा देखना ही है ताकि रिवीजन भी साथ साथ होता जाएगा, लेकिन लेक्चर देखोगे, लेक्चर नोट्स देखोगे, उसमें से देख लो ये वाली हम पहले लिख चुके हैं, दोबारा मत लिखो, नई वाली लिख लो, जल्दी भी हो जाएगा काम, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ओके बाय।